पाठ एक, स्वतंत्रता का दीपक, द लैंप ऑफ़ इंडिपेंडेंस. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन. प्रस्तुत कविता में बताया गया है कि आज हम आज़ाद हैं, परंतु यह आज़ादी अनेक देश प्रेमियों की कठोर तपस्या और असीम त्याग के फलस्वरूप प्राप्त हुई है। देश प्रेम की बलिवेदी पर कुर्बान हुए उन वीरों को हमारी सच्ची श्रद्धांजलि यही होगी कि हम आज़ादी का यह दीपक जलाए रखें। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, अनेकार्थक, वर्ण विच्छेद, विलोम शब्द, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें अपने देश को सुरक्षित रखने में अपना योगदान देना चाहिए। घोर अंधकार हो, चल रही बयार हो, आज द्वार द्वार पर यह दिया बुझे नहीं, यह निशीथ का दिया ला रहा विहान है। शक्ति का दिया हुआ, शक्ति को दिया हुआ, भक्ति से दिया हुआ, यह स्वतंत्रता का दिया। रुक रही न नाव हो, ज़ोर का बहाव हो, आज गंग धार पर यह दिया बुझे नहीं, यह स्वदेश का दिया प्राण के समान है। यह अतीत कल्पना, यह विनीत प्रार्थना, यह पुनीत भावना, यह अनंत साधना। शांति हो, अशांति हो, युद्ध संधि क्रांति हो, तीर पर कछार पर यह दिया बुझे नहीं। देश पर समाज पर ज्योति का वितान है, आस पास धूल है, तीन चार फूल हैं, बाँस है बबूल है, घास के दो कूल हैं, वायु भी हिलोर से फूंक दे झकोर दे। कब्र पर मजार पर यह दिया बुझे नहीं, यह किसी शहीद का पुण्य प्राणदान है। झूम झूम बदलियाँ, चूम चूम बिजलियाँ, आंधियाँ उठी रहीं, हलचले मचा रहीं, लड़ रहा स्वदेश हो, यातना विशेष हो, क्षुद्र जीत हार पर यह दिया बुझे नहीं, यह स्वतंत्र भावना का स्वतंत्र गान है। पाठ दो, परीक्षा, टेस्ट, पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन।
प्रस्तुत पाठ में दीवान के पद के लिए आयोजित एक प्रतियोगिता का वर्णन किया गया है। इसमें बताया गया है कि सच्चे अर्थों में मनुष्य केवल विद्या और ऊँची उपाधियों से बड़ा नहीं होता। दया, परोपकार की भावना, कर्तव्य परायणता आदि गुणों से ही मनुष्य सही मायने में बड़प्पन प्राप्त करता है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, द्वंद्व समास, शब्दों के लिए वाक्यांश लिखना, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना, संज्ञा शब्द लिखना, विशेष संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, परियोजना कार्य, शिक्षा, हमें अपने मन में सभी के लिए दया की भावना रखनी चाहिए। जब रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह बूढ़े हुए तो उन्हें परमात्मा की याद आई। जाकर महाराज से विनय करते हुए बोले, दीन बंधु, दास ने श्रीमान की सेवा चालीस वर्ष तक की, अब मेरी अवस्था ढल गई है। राजकाज संभालने की शक्ति मुझमें नहीं रही। कहीं भूल चूक हो जाए तो बुढ़ापे में दाग लगे, सारी ज़िंदगी की नेकनामी मिट्टी में मिल जाएगी। राजा साहब अपने अनुभवशील और नीति कुशल दीवान का बड़ा आदर करते थे। उन्होंने बहुत समझाया, लेकिन जब दीवान साहब ने ना माना तो हार कर उन्होंने प्रार्थना स्वीकार कर ली, पर शर्त लगा दी कि रियासत के लिए नया दीवान आप ही को खोजना पड़ेगा। दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध समाचार पत्रों में यह विज्ञापन निकला, देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की आवश्यकता है। जो सज्जन अपने आप को इस पद के योग्य समझे, वे वर्तमान दीवान सरदार सुजान सिंह की सेवा में उपस्थित हों। यह ज़रूरी नहीं कि वे ग्रेजुएट हों, मगर उन्हें हृष्ट-पुष्ट होना आवश्यक है। एक महीने तक उम्मीदवारों के रहन-सहन, आचार विचार की देखभाल की जाएगी। जो महाशय इस परीक्षा में पूरे उतरेंगे, वे इस उच्च पद पर सुशोभित होंगे। इस विज्ञापन ने सारे देश में हलचल मचा दी। ऊँचा पद और किसी प्रकार का बंधन नहीं, केवल नसीब का खेल है। सैकड़ों आदमी अपना अपना भाग्य परखने के लिए चल पड़े। देवगढ़ में नए नए और रंग बिरंगे मनुष्य दिखाई देने लगे। कोई पंजाब से चला आता तो कोई मद्रास से, कोई नए फैशन का प्रेमी था, कोई पुरानी सादगी पर मिटता हुआ। पंडितों और मौलवियों को भी अपने अपने भाग्य की परीक्षा करने का अवसर मिला। सरदार सुजान सिंह ने इन महानुभावों के आदर सत्कार का बड़ा अच्छा प्रबंध किया था।
प्रत्येक मनुष्य अपने जीवन को अपनी बुद्धि के अनुसार अच्छे रूप में दिखाने की कोशिश करता था। मिस्टर अ नौ बजे दिन तक सोया करते थे, लेकिन आजकल वे बगीचे में टहलते हुए उषा का दर्शन करते थे। मिस्टर ब को हुक्का पीने की लत थी, परंतु आजकल बहुत रात गए किवाड़ बंद करके अंधेरे में सिगरेट पीते थे। मिस्टर स, द और ज से उनके घर के नौकरों की नाक में दम था, लेकिन आजकल ये सज्जन आप और जनाब के बगैर नौकरों से बातचीत नहीं करते थे। महाशय क नास्तिक थे, मगर आजकल उनकी धर्मनिष्ठा देखकर मंदिर के पुजारी को पदच्युत होने की शंका लगी रहती थी। मिस्टर ल को किताबों से घृणा थी, परंतु वे बड़े-बड़े ग्रंथ देखने पढ़ने में डूबे रहते थे। जिससे बातचीत कीजिए वही नम्रता और सदाचार का देवता मालूम होता था। लोग समझते थे कि एक महीने का झंझट है, किसी तरह काट लें, कार्य सिद्ध हो गया तो कौन पूछता है। लेकिन मनुष्यों का वह बूढ़ा जौहरी आड़ में बैठा हुआ देख रहा था कि इन बगुलों में हंस कहाँ छिपा है। एक दिन नए फैशन वालों को सूझी कि आपस में हॉकी का खेल हो जाए। यह प्रस्ताव हॉकी के मंजे हुए खिलाड़ियों ने पेश किया। यह भी तो आखिर एक विद्या है, फिर इसे क्यों छिपाए रखें? संभव है कुछ हाथों की सफाई ही काम कर जाए। पक्का निश्चय होने के बाद फील्ड बन गया और खेल शुरू हो गया। गेंद किसी दफ्तर के अप्रेंटिस की तरह ठोकरें खाने लगी। रियासत देवगढ़ में यह खेल बिल्कुल निराली बात थी। पढ़े लिखे भले मानुस लोग शतरंज और ताश जैसे गंभीर खेल खेलते थे। दौड़ धूप के खेल बच्चों के खेल समझे जाते थे। खेल बड़े उत्साह से जारी था। धावे के साथ लोग जब गेंद को लेकर तेजी से दौड़ते, ऐसा जान पड़ता था कि कोई लहर बढ़ती आती है। लेकिन दूसरी ओर के खिलाड़ी इस बढ़ती हुई लहर को इस तरह रोक लेते थे कि मानो लोहे की दीवार हो। संध्या तक यही धूमधाम रही। लोग पसीने से तर हो गए। खून की गर्मी आँख और चेहरे से झलक रही थी। हाफते हाफते बेदम हो गए, लेकिन हार जीत का निर्णय न हो सका। अंधेरा हो गया था। इस मैदान से जरा दूर हटकर एक नाला था। उस पर कोई पुल न था। पथिकों को नाले में से चलकर आना जाना पड़ता था। खेल अभी बंद ही हुआ था और खिलाड़ी लोग दम ले रहे थे कि एक किसान अनाज से भरी हुई गाड़ी लिए हुए उस नाले में आया। लेकिन कुछ तो नाले में कीचड़ था और कुछ चढ़ाई इतनी ऊँची थी कि गाड़ी ऊपर ना चढ़ सकती थी। वह कभी बैलों को ललकारता, कभी पहियों को हाथों से धकेलता, लेकिन बोझ अधिक था और बैल कमजोर।
गाड़ी थोड़ी सी ऊपर चढ़ती थी, फिर खिसक कर नीचे पहुँच जाती। बेचारा इधर उधर निराश होकर ताकता, मगर कोई सहायक नजर न आता था। गाड़ी को अकेले छोड़कर वह कहीं जा भी नहीं सकता था। बड़ी विपत्ति में फंसा हुआ था। इसी बीच खिलाड़ी हाथों में डंडे लिए घूमते घामते उधर से निकले। किसान ने उनकी तरफ देखा, परंतु किसी से मदद मांगने का साहस न हुआ। खिलाड़ियों ने भी उसको देखा, मगर बंद आँखों से, जिनमें सहानुभूति नहीं थी। उनमें स्वार्थ था, मद था, मगर उदारता और भाईचारे का नाम भी न था। लेकिन उसी समूह में एक ऐसा मनुष्य था जिसके हृदय में दया थी और साहस था। आज हॉकी खेलते हुए उसके पैर में चोट लग गई थी। वह लंगड़ाता हुआ धीरे धीरे चला आ रहा था। अकस्मात उसकी निगाह गाड़ी पर पड़ी। किसान की सूरत देखते ही उसे सब बातें ज्ञात हो गईं। उसने डंडा एक किनारे रख दिया, कोट उतारा और किसान के पास जाकर बोला, मैं तुम्हारी गाड़ी निकाल दूं? किसान ने देखा कि एक गठे हुए बदन का लंबा आदमी सामने खड़ा है। झुककर बोला, हुजूर, मैं आपसे कैसे कहूं? युवक ने कहा, मालूम होता है तुम यहाँ बड़ी देर से फंसे हो। अच्छा, तुम गाड़ी पर बैठकर बैलों को साधो, मैं पहियों को धकेलता हूँ, अभी गाड़ी ऊपर चढ़ जाएगी। किसान गाड़ी पर जा बैठा। युवक ने पहियों को जोर लगाकर उठाया। कीचड़ बहुत ज्यादा था, वह घुटने तक जमीन में गड़ गया, लेकिन उसने हिम्मत न हारी। उसने फिर जोर लगाया। उधर किसान ने बैलों को ललकारा, बैलों को सहारा मिला, हिम्मत बंध गई। उन्होंने कंधे झुकाकर एक बार जोर लगाया तो गाड़ी नाले के ऊपर थी। किसान युवक के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बोला, महाराज, आज तो आपने मुझे उबार लिया, नहीं तो मुझे सारी रात यहीं बैठना पड़ता। युवक ने हंसकर कहा, अब मुझे कुछ इनाम देते हो? किसान ने गंभीर भाव से कहा, नारायण चाहेंगे तो दीवानी आपको ही मिलेगी। युवक ने किसान की तरफ गौर से देखा। उसके मन में एक संदेह हुआ, कहीं ये सुजान सिंह तो नहीं? आवाज मिलती जुलती है, चेहरा मोहरा भी वही है। किसान ने भी उसकी ओर तीव्र दृष्टि से देखा। शायद वह उसके दिल के संदेह को भांप गया। मुस्कुराकर बोला, गहरे पानी में बैठने से ही मोती मिलता है। महीना पूरा हुआ और चुनाव का दिन आ पहुंचा। उम्मीदवार लोग प्रातःकाल से अपनी अपनी किस्मत का फैसला सुनने के लिए उत्सुक थे। दिन काटना पहाड़ हो गया। प्रत्येक के चेहरे पर आशा और निराशा के रंग आते जाते थे। नहीं मालूम आज किसका नसीब जागेगा, न जाने किस पर लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी।
संध्या समय राजा का दरबार सजाया गया। शहर के रईस और सेठ, राज्य के कर्मचारी और दरबारी तथा दीवानी के उम्मीदवारों का समूह सब सज धज कर दरबार में आ गए। उम्मीदवारों के कलेजे धड़क रहे थे। तब सरदार सुजान सिंह ने खड़े होकर कहा, दीवानी के उम्मीदवार महाशयों, मैंने आप लोगों को जो कष्ट दिया है उसके लिए मुझे क्षमा कीजिए। इस पद के लिए ऐसे पुरुष की आवश्यकता थी जिसके हृदय में दया हो और वीर होने के साथ आत्मबल भरपूर हो। हृदय वह जो उदार हो, आत्मबल वह जो विपत्ति का वीरता के साथ सामना करे, और इस रियासत के सौभाग्य से हमको ऐसा पुरुष मिल गया है। ऐसे गुण वाले संसार में कम हैं और जो हैं वे कीर्ति और मान के शिखर पर बैठे हुए हैं। उन तक हमारी पहुँच नहीं। मैं रियासत को पंडित जानकी नाथ सा दीवान पाने पर बधाई देता हूँ। रियासत के कर्मचारी और रईसों ने जानकी नाथ की तरफ़ देखा। उम्मीदवार दल की आँखें भी उधर उठी, मगर उन आँखों में सत्कार था, इन आँखों में। पाठ तीन। बेईमान सेठ। डिसऑनेस्ट मर्चेंट। पाठ परिचय। चैप्टर इंट्रोडक्शन। स्वार्थ कभी-कभी व्यक्ति को अंधा बना देता है, किंतु माँ की ममता किसी स्वार्थ के वशीभूत नहीं होती। वह ममता चाहे अपनी खुद की संतान के प्रति हो या फिर किसी अनाथ बालक के प्रति, जिसे वह अपनी संतान की तरह पालती है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, विशेषण, लिंग, मुहावरे, वचन, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें कभी भी किसी से बेईमानी नहीं करनी चाहिए। अंधी प्रतिदिन मंदिर के दरवाजे पर आकर खड़ी होती। दर्शन करने वाले बाहर निकलते तो वह अपना हाथ फैला देती और नम्रता से कहती, बाबूजी, अंधी पर दया हो जाए। वह जानती थी कि मंदिर में आने वाले सहृदय और श्रद्धालु हुआ करते हैं। उसका यह अनुमान असत्य न था। आने जाने वाले दो चार पैसे उसके हाथ पर रख ही देते थे।
आने जाने वाले दो चार पैसे उसके हाथ पर रख ही देते। अंधी उनको दुआएँ देती और उनकी सहृदयता को सराहती। स्त्रियाँ भी उसके पल्ले में थोड़ा बहुत अनाज डाल जाया करती थी। प्रातः से संध्या तक इसी प्रकार हाथ फैलाए खड़ी रहती। उसके पश्चात मन ही मन भगवान को प्रणाम करती और अपनी लाठी के सहारे झोंपड़ी का पथ ग्रहण करती। उसकी झोपड़ी नगर से बाहर थी। रास्ते में भी याचना करती जाती, किंतु राहगीरों में अधिक संख्या श्वेत वस्त्र वालों की होती, जो पैसे देने की अपेक्षा झिड़कियाँ दिया करते हैं। तब भी अंधी निराश न होती और उसकी याचना बराबर जारी रहती। झोपड़ी तक पहुँचते पहुँचते उसे दो चार पैसे और मिल जाते। झोपड़ी के समीप पहुँचते ही दस वर्ष का एक लड़का उछलता कूदता आता और उससे चिपट जाता। अंधी टटोलकर उसके मस्तक को चूमती। बच्चा कौन है, किसका है, कहाँ से आया, इस बात से कोई परिचित ना था। सात वर्ष हुए पास पड़ोस वालों ने उसे अकेले देखा था। उन्हीं दिनों एक दिन संध्या समय लोगों ने उसकी गोद में एक बच्चा देखा। वह रो रहा था। अंधी उसका मुख चूम चूम कर उसे चुप कराने का प्रयत्न कर रही थी। वह कोई असाधारण घटना न थी, अतः किसी ने भी नहीं पूछा कि बच्चा किसका है। उसी दिन से यह बच्चा अंधी के पास रहता था और प्रसन्न था। उसको वह अपने से अच्छा खिलाती और पहनाती। अंधी ने अपनी झोपड़ी में एक हांडी गाड़ रखी थी। संध्या समय जो कुछ रुपए पैसे मांग कर लाती उसमें डाल देती और उसे किसी वस्तु से ढांप देती, इसलिए कि दूसरे व्यक्तियों की दृष्टि उस पर ना पड़े। खाने के लिए अन्न काफी मिल जाता था, उससे काम चलाती। पहले बच्चे को पेट भरकर खिलाती, फिर स्वयं खाती। रात को बच्चे को अपने वक्ष से लगाकर वहीं पड़ी रहती। प्रातः होते ही उसको खिला पिलाकर फिर मंदिर के द्वार पर जा बैठती। काशी में सेठ बनारसी दास बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति थे। बच्चा बच्चा उनकी कोठी से परिचित था। बहुत बड़े देशभक्त और धर्मात्मा थे। धर्म में उनकी बड़ी रुचि थी। दिन के बारह बजे तक सेठ स्नान ध्यान में संलग्न रहते। कोठी पर हर समय भीड़ लगी रहती। कर्ज के इच्छुक तो आते ही थे, परंतु ऐसे व्यक्तियों का भी तांता बंधा रहता जो अपनी पूंजी सेठ जी के पास धरोहर रूप में रखने आते थे। सैकड़ों भिखारी अपनी जमा पूंजी इन्हीं सेठ जी के पास जमा कर जाते। अंधी को भी यह बात ज्ञात थी, किंतु पता नहीं अब तक वह अपनी कमाई यहाँ जमा करने में क्यों हिचकिचाती रही।
उसके पास काफ़ी रुपए हो गए थे। हांडी लगभग पूरी भर गई थी। उसको शंका थी कि कोई चुरा न ले। एक दिन संध्या समय अंधी ने वह हांडी उठाई और अपने फटे हुए आंचल में छिपाकर सेठ जी की कोठी पर पहुँची। सेठ जी बही खाते के पृष्ठ उलट रहे थे। उन्होंने पूछा, क्या है बुढ़िया? अंधी ने हांडी उनके आगे सरका दी और डरते डरते कहा, सेठ जी, इसे अपने पास जमा कर लो, मैं अंधी अपाहिज कहाँ रखती फिरूँगी? सेठ जी ने हांडी की ओर देखकर कहा, इसमें क्या है? अंधी ने उत्तर दिया, भीख मांग मांग कर अपने बच्चे के लिए दो चार पैसे संग्रह किए हैं, अपने पास रखते डरती हूँ, कृपया इन्हें आप अपनी कोठी में रख लें। सेठ जी ने मुनीम की ओर संकेत करते हुए कहा, बही में जमा कर लो। फिर बुढ़िया से पूछा, तेरा क्या नाम है? अंधी ने अपना नाम बताया। मुनीम जी ने नकदी गिनकर उसके नाम से जमा कर ली और वह सेठ जी को आशीर्वाद देती हुई अपनी झोपड़ी में चली गई। दो वर्ष बहुत सुख के साथ बीते। इसके पश्चात एक दिन लड़के को ज्वर ने आ दबाया। अंधी ने दवा दारू की, झाड़ फूक से भी काम लिया, टोने टोटके की परीक्षा की, परंतु सभी प्रयत्न व्यर्थ सिद्ध हुए। लड़के की दशा दिन प्रतिदिन बुरी होती गई। अंधी का हृदय टूट गया। साहस ने जवाब दे दिया। वह निराश हो गई, परंतु फिर ध्यान आया कि संभवतः डॉक्टर के इलाज से फ़ायदा हो जाए। इस विचार के आते ही वह गिरती पड़ती सेठ जी की कोठी पर जा पहुँची। सेठ जी उपस्थित थे। अंधी ने कहा, सेठ जी, मेरी जमा पूंजी में से दस पाँच रुपए मिल जाएँ तो बड़ी कृपा हो। मेरा बच्चा बीमार है, डॉक्टर को दिखाऊँगी। सेठ जी ने कठोर स्वर में कहा, कैसी जमा पूंजी, कैसे रुपए? मेरे पास किसी के रुपए जमा नहीं हैं। अंधी ने रोते हुए उत्तर दिया, दो वर्ष हुए मैं आपके पास धरोहर रख गई थी, दे दीजिए, बड़ी दया होगी। सेठ जी ने मुनीम की ओर रहस्यमयी दृष्टि से देखते हुए कहा, जरा देखना तो इसके नाम की कोई पूंजी जमा है क्या? तेरा नाम क्या है री? अंधी की जान में जान आई, आशा बंधी। पहला उत्तर सुनकर उसने सोचा कि सेठ बेईमान है, किंतु अब सोचने लगी संभवतः उसे ध्यान न रहा होगा। ऐसा धर्मी व्यक्ति भी भला कहीं झूठ बोल सकता है। उसने अपना नाम बता दिया। मुनीम ने बही को उलट पलट कर देखा, फिर कहा, नहीं तो इस नाम पर एक पाई भी जमा नहीं है।
अंधी वहीं जमी बैठी रही। उसने रो रो कर कहा, सेठ जी, परमात्मा के नाम पे, धर्म के नाम पर कुछ दे दीजिए, मेरा बच्चा जी जाएगा, मैं जीवन भर आपके गुण गाऊँगी। परंतु पत्थर में जोंक ना लगी। सेठ जी ने क्रुद्ध होकर उत्तर दिया, जाती है या नौकर को बुलाऊं? अंधी लाठी टेक कर खड़ी हो गई और सेठ जी की ओर मुँह करके बोली अच्छा भगवान तुम्हें बहुत दे, और अपनी झोपड़ी की ओर चल दी। यह आशीष न थी, बल्कि एक दुखी का शाप था। बच्चे की दशा बिगड़ती गई। दवा दारू हुई ही नहीं, फ़ायदा कैसे होता? एक दिन उसकी अवस्था चिंताजनक हो गई। प्राणों के लाले पड़ गए। उसके जीवन से अंधी भी निराश हो गई। सेठ जी पर रह रहकर उसे क्रोध आता था। इतना धनी व्यक्ति है, दो चार रुपए दे देता तो क्या चला जाता? और फिर मैं उससे कुछ दान नहीं मांग रही थी, अपने ही रुपए मांगने गई थी। उसे सेठ जी से घृणा हो गई। बैठे बैठे उसको कुछ ध्यान आया। उसने बच्चे को अपनी गोद में उठा लिया और ठोकरें खाती, गिरती पड़ती सेठ जी के घर पहुँची और द्वार पर धरना देकर बैठ गई। बच्चे का शरीर ज्वर से भभक रहा था और अंधी का कलेजा भी। एक नौकर किसी काम से बाहर आया। अंधी को बैठा देखकर उसने सेठ जी को सूचना दी। सेठ जी ने आज्ञा दी कि उसे भगा दो। नौकर ने अंधी से चले जाने को कहा, किंतु वह उस स्थान से न हिली। मारने का भय दिखाया, पर वह टस से मस न हुई। उसने फिर अंदर जाकर कहा कि वह नहीं टलती। सेठ जी स्वयं बाहर पधारे, देखते ही पहचान गए। बच्चे को देखकर उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ कि उसकी शक्ल सूरत उनके मोहन से बहुत मिलती जुलती है। सात वर्ष हुए तब मोहन किसी मेले में खो गया था। उसकी बहुत खोज की, पर उसका कोई पता न चला। उन्हें स्मरण हो आया कि मोहन की जांघ पर लाल रंग का एक चिन्ह था। इस विचार के आते ही उन्होंने अंधी की गोद के बच्चे की जांघ देखी। चिन्ह अवश्य था, परंतु पहले से कुछ बड़ा। उनको विश्वास हो गया कि बच्चा उन्हीं का है। उन्होंने तुरंत उसको छीनकर अपने कलेजे से लगा लिया। शरीर ज्वर से तप रहा था। नौकर को डॉक्टर बुलाने के लिए भेजा और स्वयं मकान के अंदर चल दिए। अंधी खड़ी हो गई और चिल्लाने लगी, मेरे बच्चे को ना ले जाओ, मेरे रुपए तो हजम कर गए, अब क्या मेरा बच्चा भी मुझसे छीनोगे? मेरे बच्चे को ना ले जाओ, मेरे रुपए तो हजम कर गए, अब क्या मेरा बच्चा भी मुझसे छीनोगे? सेठ जी बहुत चिंतित हुए और कहा, बच्चा मेरा है, यही एक बच्चा है। फिर मकान के अंदर चले गए। अंधी कुछ समय तक खड़ी रोती रही, फिर वह भी अपनी झोपड़ी की ओर चल दी।
दूसरे दिन प्रातःकाल प्रभु की कृपा हुई और दवा ने जादू का सा प्रभाव दिखाया। मोहन का ज्वर उतर गया। होश आने पर उसने आँखें खोली तो सर्वप्रथम शब्द उसकी ज़ुबान पर निकला, माँ। चहुं ओर अपरिचित शक्लें देखकर उसने अपने नेत्र फिर बंद कर लिए। उस समय से उसका ज्वर फिर अधिक होना आरंभ हो गया। माँ माँ की रट लगी हुई थी। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। सेठ जी के हाथ पाँव फूल गए। चहुं ओर अंधेरा दिखाई पड़ने लगा। क्या करूँ, एक ही बच्चा है, इतने दिनों बाद मिला भी तो मृत्यु उसको अपने चंगुल में दबा रही है, इसे कैसे बचाऊं? सहसा उनको अंधी का ध्यान आया। पत्नी को बाहर भेजा कि देखो कहीं वह अब तक द्वार पर न बैठी हो, परंतु वह वहाँ कहाँ? सेठ जी ने फिटन तैयार कराई और बस्ती से बाहर उसकी झोंपड़ी पर पहुँचे। झोपड़ी बिना द्वार की थी। अंदर गए, देखा अंधी एक फटे पुराने टाट पर पड़ी है और उसके नेत्रों से अश्रुधारा बह रही है। सेठ जी ने धीरे से उसको हिलाया। उसका शरीर भी अग्नि की भांति तप रहा था। सेठ जी ने कहा, बुढ़िया, तेरा बच्चा मर रहा है, डॉक्टर निराश हो गए, रह रह कर वह तुझे पुकारता है, अब तू ही उसके प्राण बचा सकती है। चल और मेरे, नहीं नहीं, अपने बच्चे की जान बचा ले। अंधी ने उत्तर दिया, मरता है तो मरने दो, मैं भी मर रही हूँ, हम दोनों स्वर्ग लोक में फिर माँ बेटे की तरह मिल जाएँगे। इस लोक में सुख नहीं है, वहाँ मेरा बच्चा सुख में रहेगा, मैं वहाँ उसकी सुचारू रूप से सेवा शुश्रूषा करूँगी। सेठ जी रो दिए। आज तक उन्होंने किसी के सामने सिर न झुकाया था, किंतु इस समय अंधी के पांव पर गिर पड़े और रो रो कर कहा, ममता की लाज रख लो, आखिर तुम भी उसकी माँ हो, चलो तुम्हारे जाने से वह बच जाएगा। ममता शब्द ने अंधी को विकल कर दिया। उसने तुरंत कहा, अच्छा चलो। सेठ जी सहारा देकर उसे बाहर लाए और फिटन पर बिठा लिया। फिटन घर की ओर दौड़ने लगी। उस समय सेठ जी और अंधी भिखारिन दोनों की एक ही दशा थी। दोनों की यही इच्छा थी कि शीघ्र से शीघ्र अपने बच्चे के पास पहुँच जाएँ। कोठी आ गई। सेठ जी ने सहारा देकर अंधी को उतारा और अंदर ले गए। भीतर जाकर अंधी ने मोहन के माथे पर हाथ फेरा। मोहन पहचान गया कि यह उसकी माँ का हाथ है। उसने तुरंत नेत्र खोल दिए और उसे अपने समीप खड़े हुए देखकर कहा, माँ, तुम आ गई।
अंधी भिखारिन मोहन के सिरहाने बैठ गई और उसने मोहन का सिर अपनी गोद में रख लिया। उसको बहुत सुख का अनुभव हुआ और वह उसकी गोद में तुरंत सो गया। दूसरे दिन से मोहन की दशा अच्छी होने लगी और दस पंद्रह दिन में वह बिल्कुल स्वस्थ हो गया। जो काम हकीमों के नुस्खे, वैद्यों की पुड़िया और डॉक्टरों के मिक्सचर ना कर सके, वह अंधी की स्नेहमयी सेवा ने पूरा कर दिया। मोहन के पूरी तरह स्वस्थ हो जाने पर अंधी ने विदा मांगी। सेठ जी ने बहुत कहा कि वह उन्हीं के पास रह जाए, परंतु वह सहमत न हुई। विवश होकर विदा करना पड़ा। जब वह चलने लगी तो सेठ जी ने रुपयों की एक थैली उसके हाथ में दे दी। अंधी ने पूछा, इसमें क्या है? सेठ जी ने कहा, इसमें तुम्हारी धरोहर है, तुम्हारे रुपए, मेरा वह अपराध। अंधी ने बात काट कर कहा, ये रुपए तो मैंने तुम्हारे मोहन के लिए संग्रह किए थे, उसी को दे देना। अंधी ने थैली वहीं छोड़ दी और लाठी टेकती हुई चल दी। बाहर निकलकर फिर उसने उस घर की ओर नेत्र उठाए। उसके नेत्रों से अश्रु बह रहे थे, किंतु वह एक भिखारिन होते हुए भी सेठ से महान थी। इस समय सेठ याचक था और वह दाता थी। पाठ चार, जाना पहचाना अजनबी, द फेमिलियर स्ट्रेंजर. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ एक ऐसे व्यक्ति के बारे में है जो पहले बुरा आदमी था, लेकिन बाद में वह अच्छा आदमी बन गया। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन। व्याकरणिक, वाक्यांश के लिए एक शब्द, वचन, शब्द के रूप, उपसर्ग, प्रत्यय। विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, खोजबीन, कला संबद्धता, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें ईमानदार और नेक आदमी बनना चाहिए। जेल की दुकान में जिमी वैलेंटाइन बड़ी तन्मयता से जूते सिलने का काम कर रहा था। तभी चौकीदार वहाँ आया और उसे अपने साथ सामने वाले ऑफिस में वार्डन के पास ले गया। आओ जिमी, तुम्हारे लिए खुशखबरी है। कल सुबह तुम यहाँ से रिहा कर दिए जाओगे, वार्डन ने उसे क्षमादान का कागज थमाते हुए कहा।
कागज़ थमाते हुए जिमी ने कोई उत्सुकता नहीं दिखाई। वास्तव में चार वर्ष की कैद में से अब तक दस महीने की सजा तो वह काट ही चुका था। उसे उम्मीद थी कि अधिक से अधिक तीन महीने ही अंदर रहना पड़ेगा, क्योंकि उसका दोस्त माइक उसकी सजा माफ़ करवाने की कोशिश में लगा था। वार्डन ने उसे समझाते हुए कहा तो जिमी, अब आदमी बनकर दिखाओ। मैं जानता हूँ कि तुम दिल के बहुत भले हो। अब ये तिजोरियाँ विजोरियाँ तोड़ना छोड़ो। मैं और तिजोरी? जिमी ने आश्चर्य से कहा। वार्डन हंसा। फिर स्प्रिंगफील्ड में हुई चोरी के जुर्म में तुम्हें क्यों पकड़ा गया? स्प्रिंगफील्ड और मैं? जिमी ने बड़ी मासूमियत से कहा। वार्डन साहब, मैं तो कभी स्प्रिंगफील्ड गया ही नहीं। क्रोनिन, इसे ले जाओ। वार्डन ने मुस्कुराते हुए कहा, सुबह सात बजे इसे रिहा कर देना। फिर जिमी की ओर देखते हुए कहा, और हाँ, मेरी बात पर ध्यान देना जिमी। अगले दिन सुबह जिमी वार्डन के ऑफ़िस में खड़ा था। उसके बदन पर चुस्त भड़कीला सूट था और पैरों में चरमराने वाले जूते, जो जेल अधिकारियों की ओर से सभी सरकारी दामादों को दिए जाते थे। इसके अतिरिक्त उसे रेल की एक टिकट और पाँच डॉलर भी मिले थे। कानून के रखवालों का यह मानना था कि इस सहायता से वह फिर से नेक और खाता पीता नागरिक बन जाएगा। जेल के रजिस्टर में जिमी वैलेंटाइन 9762 के आगे गवर्नर द्वारा क्षमादान लिख दिया गया और मिस्टर जिमी वैलेंटाइन बाहर की खिली धूप में निकल आया। रास्ते में पक्षियों की चहचहाहट, मधुर संगीत, झूमते पेड़ों और महकते फूलों को अनदेखा अनसुना करते हुए जिमी एक रेस्तरां में घुसा। वहाँ मुर्गी और बियर के रूप में उसने आज़ादी का पहला स्वाद चखा। बाहर निकलकर उसने रेस्तरां के दरवाजे पर बैठे अंधे की टोपी की ओर एक सिक्का उछाला और स्टेशन की ओर चल दिया। तीन घंटे बाद वह माइक डॉलर के कैफ़े में था। माफ़ करना जिमी, स्प्रिंगफील्ड में चोरी के बाद बहुत हंगामा हुआ, जिसके कारण क्षमादान दिलवाने में हमें ज़्यादा समय लग गया, माइक ने लाचारी जताते हुए कहा। माइक, कोई बात नहीं, मेरे घर की चाबी देना, जिमी ने कहा। माइक ने उसे चाबी थमा दी। चाबी लेकर जिमी ने अपना कमरा खोला और अंदर चारों ओर देखा। सब कुछ वैसा ही था जैसा छोड़कर गया था। यहाँ तक कि फर्श पर गिरा बेन प्राइस के कॉलर का बटन भी, जो उन दोनों की हाथापाई में टूटकर गिरा था।
आखिरकार प्रख्यात जासूस बेन प्राइस ने उसे पकड़ ही लिया था और फिर यह दस महीने की सजा। जिमी ने आगे बढ़कर दीवार में बनी अलमारी से अपनी अटैची निकाली। उस पर धूल की परत जम चुकी थी। कुछ देर वह अटैची में रखे अपने अनमोल खजाने को निहारता रहा। बर्मा, क्लैंप और ना जाने ऐसे ही कितने अजीबो-गरीब औजार। खास तरह के स्टील के बने हुए। इनमें से कई तो जिमी ने स्वयं बनाए थे। जिमी ने बड़ी लगन से अपनी अटैची साफ़ की और आधे घंटे बाद वह नीचे था। उसने अब बेहतरीन कपड़े पहने हुए थे और उसके हाथ में वही अटैची थी। एक सप्ताह बाद रिचमंड, इंडियाना में एक तिजोरी को बड़ी सफ़ाई से खाली कर दिया गया। उसके दो सप्ताह बाद लोगन स्पोर्ट में एक नई और मज़बूत तिजोरी को बहुत आसानी से खोलकर उसमें से 1500 डॉलर साफ़ कर लिए गए। इन वारदातों का बेन प्राइस की नज़र में आना स्वाभाविक था। बेन प्राइस अब तक जिम्मी की आदतों से अच्छी तरह परिचित हो गया था। वारदात के स्थानों का निरीक्षण करने के पश्चात उसे कहते हुए सुना गया, लगता है जिमी ने फिर से काम शुरू कर दिया है। इस ताले को देखिए, इसे इतनी आसानी से खोला गया है जैसे बरसाती मौसम में मूली उखाड़ी जाती है। जिमी को तिजोरियों में छेद करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। एक दिन दोपहर में जिमी अपनी अटैची लिए हुए एक छोटे से शहर एलमोर पहुँचा। स्टेशन से सवारी लेने की बजाय वह पैदल ही होटल की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसकी नज़र एक खूबसूरत लड़की पर पड़ी। उससे नज़र मिलते ही जिमी भूल गया कि वह कौन है। लड़की भी जिमी को देखकर ठिठक गई। जिमी का व्यक्तित्व भी कम आकर्षक नहीं था। पल भर बाद ही लड़की बगल के एलमोर बैंक के अंदर चली गई। यह पॉली सिम्पसन ही है ना? जिमी ने बड़ी चालाकी से पास खड़े एक लड़के से पूछा। नहीं, यह एनाबेल एडम्स है, लड़के ने बताया। यह बैंक इसके पिता का है। जिमी मन ही मन कुछ तय करते हुए होटल पहुँचा। वहाँ उसने रेल्फ डी स्पेंसर के नाम से एक कमरा लिया। साल के अंत में रेल्फ डी स्पेंसर की स्थिति इस प्रकार थी। उसे समाज में आदर और मान्यता मिल गई थी। उसकी जूते की दुकान खूब चल रही थी और कुछ दिनों के बाद ही उसकी और एनाबेल एडम्स की शादी होने वाली थी। एक दिन उसने सेंट लुई स्थित अपने मित्र को एक पत्र लिखा।
प्रिय दोस्त, बुधवार की रात नौ बजे लिटिल रॉक में सिलिवन के घर मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। मेरे कुछ छोटे मोटे काम हैं जिन्हें मैं चाहता हूँ कि तुम पूरा कर दो। मैं तुम्हें अपने औजार भी भेंट करना चाहता हूँ। मुझे पता है इन्हें पाकर तुम्हें खुशी होगी। और हाँ बिली, अपना पुराना धंधा मैंने छोड़ दिया है। एक साल हो गया। मेरे पास एक अच्छी दुकान है। ईमानदारी से जीवन बिता रहा हूँ और अब से दो सप्ताह बाद मैं इस दुनिया की सबसे अच्छी लड़की से शादी करने जा रहा हूँ। यही जिंदगी है बिली, ईमानदार जिंदगी। अब एक अरब डॉलर के लिए भी मैं दूसरों के पैसे को हाथ नहीं लगाऊँगा। शादी करने के बाद मैं सब कुछ बेचकर कहीं और चला जाऊँगा, जहाँ मुझे अपनी पुरानी जिंदगी से कोई खतरा नहीं रहेगा। सच कहता हूँ बिली, वह बहुत अच्छी है, उसे मुझ पर विश्वास है। सारी दुनिया मिल जाए फिर भी अब मैं ऐसा वैसा काम नहीं करना चाहूंगा। सिलिवन के घर जरूर आना। मुझे हर हाल में तुमसे मिलना है। औजार मैं अपने साथ लेता आऊंगा। तुम्हारा दोस्त। पाठ पाँच, कर्मवीर, ड्यूटीफुल। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। कविता में कवि ने कर्मवीर के गुणों का चित्रण किया है। कवि के अनुसार कर्मवीर व्यक्ति ना तो कभी परेशानी को देखकर घबराते हैं, ना समय को व्यर्थ गंवाते हैं। कर्मवीर व्यक्ति ही परिवार, समाज व देश का नाम ऊंचा उठाते हैं। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव। कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन। व्याकरणिक विशेषण, मुहावरे, विशेषण विशेष्य, लिंग। विशेष संवर्धन गतिविधियां, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, खोजबीन, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें कर्मवीर मनुष्य बनना चाहिए। देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रहे भरोसे भाग्य के दुख भोगते पछताते नहीं। काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वे ही मिले फूले फले।
आज करना है जिसे, करते उसे हैं आज ही। सोचते कहते हैं जो कुछ, कर दिखाते हैं वही। मानते जो भी हैं, सुनते हैं सदा सबकी कही। जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। भूल कर वे दूसरों का मुँह कभी तकते नहीं। कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। जो कभी अपने समय को यूँ बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं। आजकल करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, यत्न करने से कभी जो जी चुराते हैं नहीं। बात है वो कौन जो होती नहीं उनके किए, वे नमूने आप बन जाते हैं औरों के लिए। व्योम को छूते हुए दुर्गम पहाड़ों के शिखर, वे घने जंगल जहाँ रहता है तम आठों पहर। गरजती जल राशि की उठती हुई ऊँची लहर, आग की बहदायनी फैली दिशाओं में लपट। ये कपा सकती कभी जिसके कलेजे को नहीं, भूल कर भी वह नहीं नाकाम रहता है कहीं। चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर करें जो शेर का भी सामना। जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके है जी में यह ठना। कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं, कौन सी है गांठ जिसको खोल वे सकते नहीं। काम को आरंभ करके यूँ नहीं जो छोड़ते, सामना करके नहीं जो भूल कर मुँह मोड़ते। जो गगन के फूल बातों से वृथा नहीं तोड़ते, संपदा मन से करोड़ों की नहीं जो जोड़ते। बन गया हीरा उन्हीं के हाथ से है कारबन, कांच को करके दिखा देते हैं वे उज्जवल रतन। पाठ छः, अद्भुत मित्रता, यूनिक फ्रेंडशिप। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में एक मित्र की संवेदनाओं का सुंदर चित्रण है। एक व्यक्ति ने अपने दोस्त की मृत्यु के पश्चात उसके परिवार को किस प्रकार से संबल प्रदान किया, उसका वर्णन इस कहानी में बड़े ही मार्मिक तरीके से किया गया है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, कारक, वचन, मुहावरे, विशेष संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, परियोजना कार्य।
शिक्षा, हमें अपने मित्रों की बुरे समय में सहायता करनी चाहिए। नन्हे नन्हे दूध मुहे बच्चे, अकेली रुग्ण पत्नी, नाते रिश्ते का ऐसा कोई नहीं जो जरूरत पर काम आ सके। पति सुदूर अफ्रीका में अस्पताल में बीमार, महीनों तक कोई पत्र नहीं। हर रोज वे रंग बिरंगे टिकटों वाले पत्र की राह देखते, परंतु डाकिया भूल से भी इधर झांकता ना था। हाँ, बहुत लंबे अरसे बाद एक पत्र एक दिन मिला। बड़ा अजीब सा था वह, बड़ा करुण, बड़ा दर्द भरा। नैरोबी के किसी अस्पताल से लिखा था। रंग भेद के कारण पहले यूरोपियन लोगों के अस्पताल में जगह नहीं मिली। इस अनावश्यक विलंब के कारण रोग काबू से बाहर हो गया। डॉक्टर ने ऑपरेशन की सलाह दी है, किंतु कुछ कहना मुश्किल है। चंद दिनों की मेहमानदारी है, उसके बाद तुम लोगों का क्या होगा कुछ सूझता नहीं। पास होते तो भरोसा रखना, भगवान सबका रखवाला है।
आठ दो, परीक्षा, टेस्ट, पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन।
जिसने पैदा किया है वह परवरिश भी करेगा। पत्नी पत्र पढ़ती रोती, अबोध बच्चे रुलाई भरी आँखों से माँ का मुँह ताकते।
प्रस्तुत पाठ में दीवान के पद के लिए आयोजित एक प्रतियोगिता का वर्णन किया गया है।
फिर चिट्ठी पर चिट्ठियाँ डाली उन्होंने, फिर तार, तब कहीं केनिया की मोहर लगा एक विदेशी लिफाफा मिला।
इसमें बताया गया है कि सच्चे अर्थों में मनुष्य केवल विद्या और ऊँची उपाधियों से बड़ा नहीं होता।
लिखा था, परमात्मा का ही चमत्कार है, हालत सुधर रही है, एक नया जन्म मिला है।
दया, परोपकार की भावना, कर्तव्य परायणता आदि गुणों से ही मनुष्य सही मायने में बड़प्पन प्राप्त करता है।
थोड़े दिनों बाद फिर पत्र आया, पहले की ही तरह किसी से बोलकर लिखवाया हुआ।
पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, द्वंद्व समास, शब्दों के लिए वाक्यांश लिखना, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना, संज्ञा शब्द लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, परियोजना कार्य, शिक्षा, हमें अपने मन में सभी के लिए दया की भावना रखनी चाहिए।
हालत पहले से अच्छी है, चिंता की अब कोई बात नहीं। पहले की तरह कुछ रुपए भी पहुँच गए इस बार। बच्चों के मुरझाए मुखड़े खिल उठे। रुग्ण पत्नी का स्वास्थ्य तनिक सुधार की ओर बढ़ा। चिट्ठियाँ नियमित रूप से आती रहीं, रुपए भी पहुँचते रहे। उसमें लिखा था, हाथ के ऑपरेशन के बाद अब वह पत्र नहीं लिख पाता, इसलिए किसी से लिखवा लेता है। इधर एक नया टाइपराइटर खरीद लिया है उसने। अपने कारोबार का भी कुछ विस्तार कर रहा है धीरे धीरे। कुछ नई जमीन खरीदने का भी इरादा है शहर के पास।
जब रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह बूढ़े हुए तो उन्हें परमात्मा की याद आई।
एक फार्म हाउस की योजना है। घर के बारे में, पत्नी के बारे में, बच्चों की पढ़ाई के बारे में कितने ही प्रश्न थे।
जाकर महाराज से विनय करते हुए बोले, दीन बंधु, दास ने श्रीमान की सेवा चालीस वर्ष तक की, अब मेरी अवस्था ढल गई है।
बड़ी उत्साहजनक बातें थी विस्तार से। इतना अच्छा पत्र पहले कभी भी ना आया था।
राजकाज संभालने की शक्ति मुझमें नहीं रही।
सबको स्वाभाविक रूप से प्रसन्नता हुई।
कहीं भूल चूक हो जाए तो बुढ़ापे में दाग लगे, सारी जिंदगी की नेकनामी मिट्टी में मिल जाएगी।
डूबती नाव फिर पार लग रही थी धीरे धीरे। लगभग तीन बरस बीत गए।
घर की ओर से पत्र पर पत्र जाते रहे कि अब उसे थोड़ा सा समय निकालकर कभी घर भी आना चाहिए।
राजा साहब अपने अनुभवशील और नीति कुशल दीवान का बड़ा आदर करते थे। उन्होंने बहुत समझाया, लेकिन जब दीवान साहब ने ना माना तो हार कर उन्होंने प्रार्थना स्वीकार कर ली, पर शर्त लगा दी कि रियासत के लिए नया दीवान आप ही को खोजना पड़ेगा।
बच्चे बहुत याद करते हैं, उसे देखने भर को तरसते हैं। जो जो हिदायतें चिट्ठी में लिखी रहती हैं, उनका अक्षरशः पालन करते हैं। माँ को किसी किस्म का कष्ट नहीं देते, कहना मानते हैं, पढ़ने में बहुत मेहनत करते हैं।
दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध समाचार पत्रों में यह विज्ञापन निकला, देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की आवश्यकता है।
अज्जू कहता है कि बड़ा होकर वह भी पापा की तरह अफ्रीका जाएगा, इंजीनियर बनेगा, पापा के साथ खूब काम करेगा।
जो सज्जन अपने आप को इस पद के योग्य समझे, वे वर्तमान दीवान सरदार सुजान सिंह की सेवा में उपस्थित हों।
अब वह पूरे बारह साल का हो गया है, छठी कक्षा में अव्वल आया है।
यह जरूरी नहीं कि वे ग्रेजुएट हों, मगर उन्हें हृष्ट-पुष्ट होना आवश्यक है।
मास्टर जी कहते हैं कि उसे वजीफा मिलेगा।
एक महीने तक उम्मीदवारों के रहन-सहन।
तनु अब अठारह पार कर रही है, उसका भी ब्याह करना है। कहीं कोई अच्छा सा लड़का अपनी जात बिरादरी का मिले तो चल सकता है। चिट्ठी के जवाब में बहुत सी बातें थी। लिखा था कि इस समय तो नहीं, हाँ अगले साल तन्नू के ब्याह पर अवश्य पहुंचेगा। योग्य वर तो वहां भी मिल सकते हैं, पर विदेश में अफ्रीका जैसे देश में लड़की को ब्याहने के पक्ष में वह नहीं है। दहेज की चिंता न करना, कहीं वर की खोज करना। वर की तलाश में भटकने की अधिक आवश्यकता न हुई। आसानी से खाता पीता घर मिल गया। शायद इतना अच्छा घराना न मिलता, लेकिन इस भ्रम से कि कन्या का बाप अफ्रीका में सोना बटोर रहा है, सब सहज हो गया। शादी की तिथि निश्चित हो गई। नैरोबी से पत्र आया कि वह समय से पहुंच रहा है। गहने कपड़े सब बनाकर वह साथ लाएगा, लेकिन शादी के समय वह चाहकर भी पहुंच नहीं पाया। विवशताओं से भरा लंबा पत्र आया कि इस बीच जो नया कारोबार शुरू किया है उसमें मजदूरों की हड़ताल चल रही है। ऐसे संकट के समय यह सब छोड़कर वह कैसे आ सकता है। हाँ, गहने कपड़े और रुपए भिजवा दिए हैं। वर वधू के चित्र उसे अवश्य भेजें, वह प्रतीक्षा करेगा। खैर ब्याह हो गया धूमधाम के साथ। विवाह के सारे चित्र भी भेज दिए। अज्जू ने इस वर्ष कई इनाम जीते। हाई स्कूल की परीक्षा में जिले में सर्वप्रथम रहा। खेलों में भी पहला। बहुत से सर्टिफिकेट मिले, वजीफा मिला। इनाम से मिली सारी वस्तुओं की फोटो वे पापा को भेजना न भूले। बदले में कीमती कैमरा आया, गर्म सूट का कपड़ा आया, सुंदर घड़ी आई और मर्मस्पर्शी लंबा पत्र आया। लिखा था कि वह बच्चों की उम्मीद पर ही जी रहा है। पत्नी का स्वास्थ्य अच्छा रहना चाहिए। बच्चे इसी तरह नाम रोशन करते रहें। उनके सहारे वह जिंदगी की डोर कुछ और लंबी खींच लेगा। यह सारा कारोबार उन्हीं के लिए तो है।
पर अनेक वादे करने पर भी घर आना संभव न हो पाता। हर बार कुछ न कुछ अड़चने आ जाती और उसका आना स्थगित हो जाता। समय पंख बांधकर उड़ता रहा अबाध गति से। बच्चों ने लिखा कि यदि उसका घर आ पाना कठिन हो रहा है तो वे सभी अफ्रीका आने की सोच रहे हैं। कुछ वर्ष वहीं बिता लेंगे। उत्तर में केवल इतना ही था कि काम बहुत बढ़ गया है। नैरोबी, मोम्बासा के अलावा अन्य स्थानों पर भी उसे नियमित रूप से जाना पड़ता है। यहाँ विश्वास के आदमी मिलते नहीं, इसलिए उसे स्वयं ही खटना पड़ता है। यहाँ की आबोहवा, बच्चों की पढ़ाई अनेक प्रश्न थे। अज्जू जब तक अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर लेता, तब तक कुछ नहीं हो सकता। समय निकालकर कभी वह स्वयं घर आने का प्रयास करेगा। बच्चों की बहुत याद आती है। देखो बेटे, तिनकों के सहारे तो हर कोई जी लेता है, लेकिन कभी-कभी हम तिनकों के साए मात्र के आसरे भंवर से निकलकर किनारे पर आ लगते हैं। हमारा जीवन कुछ ऐसे ही तंतुओं के सहारे टिका रहता है। यदि वे टूट जाएँ, छिन्न भिन्न होकर बिखर जाएँ, तो पल भर में पानी के बुलबुलों की तरह सब समाप्त हो जाता है। जरा सोचो बेटे, वे खांसे। तुम्हारे पिता की मृत्यु आज से पंद्रह बीस साल पहले हो जाती तो क्या होता? भले ही वे एक अच्छी रकम तुम्हारे नाम छोड़ जाते। उन्होंने युवक के असमंजस में डूबे गंभीर चेहरे की ओर देखा। रुपए रेत में गिरे पानी की तरह विलीन हो जाते और तुम अनाथ हो जाते। तुम्हारी माँ घुट घुट कर कब की मर चुकी होती। तुम इतने हौसले से पढ़ नहीं पाते। जहाँ तुम आज हो वहाँ तक नहीं पहुँच पाते। निराशा की, हताशा की तथा असुरक्षा की इतनी गहरी खाई में होते कि वहाँ से अंधेरे के अलावा कुछ भी ना दिखता तुमको। उन्होंने अपने सूखे होठों को जीभ की नोक से भिगोया। हम दुर्बल होते हुए, असहाय, अकेले होते हुए भी कितने कितने बीहड़ वनों को पार कर जाते हैं। सहारे की एक अदृश्य डोर के सहारे। उनका गला भर आया। तुम्हारे पिता तो तब ही गुजर गए थे बेटे। अपने साझे कारोबार से उनके हिस्से के पैसे तुम्हें नियमित रूप से भेजता रहा। कितने वर्षों से मैं इसी दिन के इंतजार में था। अब तुम बड़े हो गए हो। अपने इस कारोबार में मेरा हाथ बटाओ। तुम सरसब्ज हो गए। मेरा वचन पूरा हो गया जो मैंने उसे मरते समय दिया था। उनका गला भर आया। वे दीवार पर टंगे एक धुंधले से चित्र को न जाने क्या-क्या सोचते हुए देखते रहे।
पाठ सात, अल्बर्ट आइंस्टाइन। Albert Einstein. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। मानव को ईश्वर से उपहार स्वरूप एक मस्तिष्क मिला है। मानव इस मस्तिष्क का कब, कैसे और कितना उपयोग करता है, यह उस पर निर्भर करता है। इस दिमाग का मानवता के हित में सार्थक उपयोग करने वाले लोग ही अल्बर्ट आइंस्टाइन की तरह अपने अपने क्षेत्र में महान बन जाते हैं। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, री तथा र के विभिन्न रूप, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, संयुक्ताक्षर, पुनरुक्त शब्द, पुरुषवाचक सर्वनाम, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, परियोजना कार्य, शिक्षा। इस पाठ से हमें वैज्ञानिक बनने की प्रेरणा मिलती है। किसी को सारी उम्र विज्ञान में लगे रहने देना ही उसके लिए सबसे बढ़िया उपहार है। अगर मेरा बस चले तो मैं केवल उस देश में रहूँ जहाँ राजनीतिक स्वाधीनता, सहनशीलता और कानून के समक्ष सभी नागरिकों की समानता का नियम हो। यह कथन उस वैज्ञानिक का है जिसने विज्ञान लोक में खलबली मचा दी थी और जिसके अणु संबंधी इकतीस पृष्ठ के लेख को 20वीं शताब्दी का सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज कहा जाता है। अपने आविष्कार से लोगों को चमत्कृत कर देने वाले ये वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन थे। महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म जर्मनी के उल्म नामक नगर में 14 मार्च अठारह सौ उनासी को एक गरीब यहूदी परिवार में हुआ था। उनके पिता हरमान आइंस्टाइन की आमदनी इतनी न थी कि वह अपनी पत्नी पॉलीन, पुत्र अल्बर्ट और पुत्री माजा का जीवन निर्वाह अच्छी तरह कर सके। अल्बर्ट में कोई विशेष योग्यता भी दिखाई नहीं देती थी। उन्हें बोलना भी देर से आया। माँ बाप घबरा गए कि कहीं वह गूँगे ही ना हो। आठ नौ साल के हो जाने पर भी वह इतने शर्मीले थे कि सबसे अलग रहते थे। हर बात में हिचकते, कोई भी नया काम हाथ में लेने से सकुचाते, संगी साथियों से दूर रहते। कुछ लोग तो उन्हें फिसड्डी भी कहते थे। जब अल्बर्ट स्कूल में पढ़ते थे तो उनके परिवार को म्यूनिक जाना पड़ा। उन दिनों जर्मनी में बिस्मार्क का राज था।
पूरा देश फौजी चौकी बना हुआ था। स्कूलों में भी फौजी शासन का वातावरण छाया रहता था। इसलिए स्कूल का नाम सुनते ही अल्बर्ट डर जाते। बुढ़ापे तक वह यही करते रहे। मेरी पाठशाला के शिक्षक फौजी हवलदारों जैसे थे। स्कूल में उनका मन न लगता, लेकिन घर पर उनके चाचा याकोव ने उनके मन में गणित के प्रति प्रेम जागृत कर दिया। टिमटिमाते सितारों को देखकर अल्बर्ट के हृदय में ब्रह्मांड को जानने की तीव्र आकांक्षा होती। सन अठारह सौ चौरानवे में अल्बर्ट के माता-पिता इटली के मिलान नगर में जा बसे, पर उन्हें पढ़ने के लिए म्यूनिख ही छोड़ गए। बाद में जब वह भी इटली गए तो बहुत खुश हुए, क्योंकि जर्मनी का सैनिक वातावरण उन्हें बिल्कुल पसंद न था। वहाँ से वे स्विट्जरलैंड आ गए। स्विट्जरलैंड का वातावरण उन्हें इतना पसंद आया कि उन्होंने जर्मन नागरिकता छोड़कर स्विट्जरलैंड की नागरिकता स्वीकार कर ली। डिग्री तक की शिक्षा पूरी कर लेने के बाद अल्बर्ट ने विवाह कर लिया। उनकी पत्नी का नाम मिलेवा मैरिस था। उनके दो पुत्र हुए, एल्बर्ट जूनियर और एडवर्ड। उन्हें स्विट्जरलैंड के बर्न नामक शहर के पेटेंट विभाग में नौकरी भी मिल गई। तकनीकी विशेषज्ञ का काम था, यानी पेटेंट के लिए जो आवेदन पत्र आते थे उन्हें जांचना। साथ ही साथ वह स्वतंत्र रूप से वैज्ञानिक अनुसंधान भी करते रहे। जब वह बर्न की गलियों में अपने नवजात पुत्र को गाड़ी में टहलाते, तब भी उनका मस्तिष्क सृष्टि के रहस्यों की उधेड़बुन में लगा रहता। वह अपने आसपास के वातावरण को एकदम भूल जाते। कभी-कभी रुककर वह अपनी डायरी में अपने मस्तिष्क में उठे विचारों को लिख लेते। वह किसी भी बात में अंधविश्वास नहीं करते थे। न्यूटन के भौतिक शास्त्र संबंधी सिद्धांत भी उनके लिए अंतिम सत्य न थे। इस प्रकार आइंस्टाइन के मस्तिष्क में अभूतपूर्व सिद्धांत जन्म लेने लगे। जादूगर की झोली की तरह आइंस्टाइन के मस्तिष्क से नवीन और आश्चर्यजनक वैज्ञानिक सत्य निकलकर सामने आने लगे। सन 1905 में जर्मनी के एक वैज्ञानिक पत्र में उनके कई लेख प्रकाशित हुए। किसी को यह अनुमान नहीं था कि ये लेख संसार के वैज्ञानिक इतिहास में अपूर्व क्रांति लाने वाले साबित होंगे और इनके लेखक को संसार के महानतम व्यक्तियों की श्रेणी में पहुँचा देंगे। धीरे-धीरे कुछ प्रमुख वैज्ञानिकों का ध्यान इनकी ओर आकर्षित हुआ। फिर तो सभी देशों के वैज्ञानिक आइंस्टाइन के इन विचारों पर बहस करने लगे।
चौदह वर्ष बाद जब सूर्य ग्रहण ने उनके सिद्धांतों की जाँच करने का अवसर दिया तो उनके नाम को चार चाँद लग गए। वैसे वह कई वर्ष पूर्व ही असीम ब्रह्मांड की अनेक रहस्यमय बातों पर प्रकाश डाल चुके थे। अब आइंस्टाइन अज्ञात वैज्ञानिक नहीं रह गए थे। उनके पास संसार के हर कोने से विश्वविद्यालयों में भाषण देने के लिए निमंत्रण पत्र आने लगे। सन 1906 में उन्होंने पेटेंट विभाग की नौकरी छोड़कर स्विट्जरलैंड में एक विश्वविद्यालय में अध्यापक का पद स्वीकार कर लिया। सन 1909 में वह भौतिकी के मूल सिद्धांतों के असाधारण आचार्य होकर ज्यूरिख गए। सन 1911 में वह प्राग में आचार्य नियुक्त हुए, पर सन 1912 में वह फिर ज्यूरिख लौट गए। सन 1914 में वह कैंसर संस्थान में निर्देशक बनकर बर्लिन गए। आइंस्टाइन केवल अपने युग के महान वैज्ञानिक ही नहीं थे, बल्कि सत्य के पुजारी, मानव के मूल अधिकारों के साहसी समर्थक और शांति के रक्षक भी थे। उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के प्रारंभ से ही युद्ध का विरोध किया। उनकी विश्व प्रसिद्धि के कारण जर्मनी की युद्धप्रिय सरकार उनके खिलाफ कोई कदम उठाने की हिम्मत न कर सकी। हालाँकि वह उन्हें अपना सबसे बड़ा शत्रु समझती थी। उनके नए वैज्ञानिक कार्यों के लिए उनकी प्रसिद्धि दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। उनके सापेक्षता का सिद्धांत पर हज़ारों टिप्पणियाँ प्रकाशित हुईं, फ़िल्म बनी। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने उन्हें अपने संसार के गिने चुने महान व्यक्तियों में गिना और उनका दर्जा नेपोलियन जैसे शासकों से ऊपर बताया। संसार के बड़े बड़े आदमी आइंस्टाइन से भेंट करने को उत्सुक रहते थे। आइंस्टाइन रविंद्रनाथ ठाकुर से मिलकर प्रसन्न हुए थे। सन 1921 में आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार मिला। अमेरिका के प्रिंसटन शहर की इंस्टीट्यूट ऑफ़ एडवांस स्टडी उन्हें अपने यहाँ नियुक्त करने के लिए कोशिश कर रही थी। बहुत सोच विचार के बाद उन्होंने अमेरिका में रहना तय किया और उपयुक्त इंस्टीट्यूट में काम करने लगे। यहीं उन्होंने अपना घर बसा लिया। विद्यार्थियों को पढ़ाने के साथ साथ खाली समय में वह स्वतंत्र रूप से अनुसंधान भी करते थे। बाद में वह अमेरिका के नागरिक बन गए। जब आइंस्टाइन को मालूम हुआ कि हिटलर की सरकार परमाणु पर परीक्षण कर रही है तो उन्होंने 2 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को राष्ट्रपति रूजवेल्ट को एक पत्र लिखा।
जिसमें राष्ट्रपति का ध्यान इस दिशा में आवश्यक कदम उठाने की ओर आकर्षित किया। फिर भी 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर अणु बम गिराया गया। आइंस्टाइन ने जब हिरोशिमा पर अणु बम गिराने की खबर सुनी तो वह कराह उठे और बोले, आ, दुनिया इसके लायक नहीं है। इसके बाद आइंस्टाइन परमाणु बमों को गैर कानूनी बना देने के पाठ आठ, क्या निराश हुआ जाए? डोंट गेट डिसअपॉइंटेड. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। आज व्यक्ति हत्या, लूट, धोखाधड़ी, बेईमानी के समाचार सुनकर तथा पढ़कर खुद को बहुत असुरक्षित समझने लगा है। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने हमें निराश न होने का सुझाव दिया है। उन्होंने हमें समाज में आज भी हमारे आसपास घट रही कुछ सकारात्मक घटनाओं से प्रेरणा लेने की सलाह दी है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक विशेषण, विलोम, प्रत्यय, सरल, संयुक्त तथा मिश्र वाक्य, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, खोजबीन, परियोजना कार्य, शिक्षा, देश की वर्तमान स्थिति से चिंतित होने की जरूरत नहीं है। मेरा मन कभी-कभी बैठ जाता है। समाचार पत्रों में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचार भरे रहते हैं। आरोप प्रत्यारोप का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है कि हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है। जो जितने ही ऊँचे पद पर हैं, उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए जाते हैं। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता, जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेंगे, उसके सारे गुण भुला दिए जाएँगे और दोषों को बड़ा चढ़ाकर दिखाया जाने लगेगा। दोष किसमें नहीं होते? यही कारण है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम या बिल्कुल ही नहीं। स्थिति अगर ऐसी है तो निश्चय ही चिंता का विषय है। क्या यह वही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था? रविंद्रनाथ ठाकुर और मदन मोहन मालवीय का महान संस्कृति सभ्य भारतवर्ष किस अतीत के गहवर में डूब गया?
आर्य और द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, यूरोपीय और भारतीय आदर्शों की मिलन भूमि महामानव समुद्र क्या सूख गया? मेरा मन कहता है, ऐसा नहीं हो सकता। हमारे महान मनीषियों के सपनों का भारत है और रहेगा। यह सही है कि इन दिनों कुछ ऐसा माहौल बना है कि ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाले निरीह और भोले भाले श्रमजीवी पिस रहे हैं और झूठ तथा फरेब का रोज़गार करने वाले फल फूल रहे हैं। ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। ऐसी स्थिति में जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था ही हिलने लगी है। परंतु ऊपर ऊपर जो कुछ दिखाई दे रहा है, वह बहुत ही हाल की मनुष्य निर्मित नीतियों की त्रुटियों की देन है। सदा मनुष्य बुद्धि नई परिस्थितियों का सामना करने के लिए नए सामाजिक विधि निषेधों को बनाती है। उनके ठीक साबित न होने पर उन्हें बदलती है। नियम कानून सबके लिए बनाए जाते हैं, पर सबके लिए कभी-कभी एक ही नियम सुखकर नहीं होते। सामाजिक कायदे कानून कभी युग युग से परीक्षित आदर्शों से टकराते हैं, इससे ऊपरी सतह आलोड़ित भी होती है। पहले भी हुआ है, आगे भी होगा, उसे देखकर हताश हो जाना ठीक नहीं है। भारतवर्ष ने कभी भी भौतिक वस्तुओं के संग्रह को बहुत अधिक महत्व नहीं दिया है। उसकी दृष्टि से मनुष्य के भीतर जो महान आंतरिक तत्व स्थिर भाव से बैठा हुआ है, वही चरम और परम है। लोभ, मोह, काम, क्रोध आदि विकार मनुष्य में स्वाभाविक रूप से विद्यमान रहते हैं, पर उन्हें प्रधान शक्ति मान लेना और अपने मन तथा बुद्धि को उन्हीं के इशारे पर छोड़ देना बहुत निष्कृष्ट आचरण है। भारतवर्ष ने कभी भी उन्हें उचित नहीं माना, उन्हें सादा संयम के बंधन से बांधकर रखने का प्रयत्न किया है। परंतु भूख की उपेक्षा नहीं की जा सकती, बीमार के लिए दवा की उपेक्षा नहीं की जा सकती, गुमराह को ठीक रास्ते पर ले जाने के उपायों की उपेक्षा नहीं की जा सकती। हुआ यह है कि इस देश के कोटि कोटि दरिद्र जनों की हीन अवस्था को दूर करने के लिए ऐसे अनेक कायदे कानून बनाए गए हैं जो कृषि, उद्योग, वाणिज्य, शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति को अधिक उन्नत और सुचारू बनाने के लक्ष्य से प्रेरित हैं।
परंतु जिन लोगों को इन कार्यों में लगना है, उनका मन सब समय पवित्र नहीं होता। प्रायः वे लक्ष्य को भूल जाते हैं और अपनी ही सुख सुविधा की ओर ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं। व्यक्ति चित्त सब समय आदर्शों द्वारा चालित नहीं होता। जितने बड़े पैमाने पर इन क्षेत्रों में मनुष्य की उन्नति के विधान बनाए गए, उतनी ही मात्रा में लोभ, मोह जैसे विकार भी विस्तृत होते गए। लक्ष्य की बात भूल गए। आदर्शों को मज़ाक का विषय बनाया गया और संयम को दकियानूसी मान लिया गया। परिणाम जो होना था, वह हो रहा है। यह कुछ थोड़े से लोगों के बढ़ते हुए लोभ का नतीजा है, परंतु इससे भारतवर्ष के पुराने आदर्श और भी अधिक स्पष्ट रूप से महान और उपयोगी दिखाई देने लगे हैं। भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है। आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया गया है। धर्म को धोखा नहीं दिया जा सकता, कानून को दिया जा सकता है। यही कारण है कि जो लोग धर्म भीरु हैं, वे कानून की त्रुटियों से लाभ उठाने में संकोच नहीं करते। इस बात के पर्याप्त प्रमाण खोजे जा सकते हैं कि समाज के ऊपरी वर्ग में चाहे जो भी होता रहा हो, भीतर भीतर भारतवर्ष अब भी यह अनुभव कर रहा है कि धर्म कानून से बड़ी चीज़ है। अब भी सेवा, ईमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिकता के मूल्य बने हुए हैं। वे दब अवश्य गए हैं, लेकिन नष्ट नहीं हुए। आज भी मनुष्य मनुष्य से प्रेम करता है, महिलाओं का सम्मान करता है, झूठ और चोरी को गलत समझता है, दूसरे को पीड़ा पहुँचाने को पाप समझता है। हर आदमी अपने व्यक्तिगत जीवन में इस बात का अनुभव करता है। समाचार पत्रों में जो भ्रष्टाचार के प्रति इतना आक्रोश है, वह यही साबित करता है कि हम ऐसी चीज़ों को गलत समझते हैं और समाज में उन तत्वों की प्रतिष्ठा कम करना चाहते हैं जो गलत तरीके से धन या मान संग्रह करते हैं। दोषों का पर्दाफाश करना बुरी बात नहीं है। बुराई यह मालूम होती है कि किसी के आचरण के गलत पक्ष को उद्घाटित करते समय उसमें रस लिया जाता है और दोषोद्घाटन को एकमात्र कर्तव्य मान लिया जाता है। बुराई में रस लेना बुरी बात है। अच्छाई को उतना ही रस लेकर उजागर ना करना और भी बुरी बात है।
सैकड़ों घटनाएँ ऐसी घटती हैं जिन्हें उजागर करने से लोकचित्त में अच्छाई के प्रति अच्छी भावना जागती है। एक बार रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से मैंने दस के बजाय सौ रुपए का नोट दिया और मैं जल्दी जल्दी गाड़ी में आकर बैठ गया। थोड़ी देर में टिकट बाबू उन दिनों के सेकंड क्लास के डब्बे में हर आदमी का चेहरा पहचानता हुआ उपस्थित हुआ। उसने मुझे पहचान लिया और बड़ी विनम्रता के साथ मेरे हाथ में नब्बे रुपए रख दिए और बोला, यह बहुत गलती हो गई थी, आपने भी नहीं देखा, मैंने भी नहीं देखा। उसके चेहरे पर विचित्र संतोष की गरिमा थी। मैं चकित रह गया। कैसे कहूँ कि दुनिया से सच्चाई और ईमानदारी लुप्त हो गई है। वैसी अनेक अवांछित घटनाएँ भी हुई हैं, परंतु यह एक घटना ठगी और वंचना की अनेक घटनाओं से अधिक शक्तिशाली है। एक बार मैं बस से यात्रा कर रहा था। मेरे साथ मेरी पत्नी और तीन बच्चे भी थे। बस में कुछ खराबी थी, रुक रुक कर चलती थी। गंतव्य से कोई पाँच मील पहले ही एक निर्जन सुनसान स्थान पर बस ने जवाब दे दिया। रात के कोई दस बजे होंगे। बस में यात्री घबरा गए। कंडक्टर उतर गया और एक साइकिल लेकर चलता बना। लोगों को संदेह हो गया कि हमें धोखा दिया जा रहा है। बस में बैठे लोगों ने तरह तरह की बातें शुरू कर दी। किसी ने कहा, यहाँ डकैती होती है। दो दिन पहले इसी तरह एक बस को लूट लिया गया था। परिवार सहित अकेला मैं ही था। बच्चे पानी पानी चिल्ला रहे थे। पानी का कहीं ठिकाना न था। ऊपर से डाकुओं का डर समा गया था। कुछ नौजवानों ने ड्राइवर को पकड़कर मारने पीटने का हिसाब बनाया। ड्राइवर के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। लोगों ने उसे पकड़ लिया। वह बड़े कातर ढंग से मेरी ओर देखने लगा और बोला, हम लोग बस का कोई उपाय कर रहे हैं, बचाइए, ये लोग मारेंगे। डर तो मेरे मन में भी था, पर उसकी कातर मुद्रा देखकर मैंने यात्रियों को समझाया कि मारना ठीक नहीं है। परंतु यात्री इतने घबरा गए थे कि वे मेरी बात सुनने को तैयार नहीं हुए। कहने लगे, इसकी बातों में मत आइए, धोखा दे रहा है। कंडक्टर को पहले ही डाकुओं के यहाँ मैं भी बहुत भयभीत था, पर ड्राइवर को किसी तरह मारपीट से बचाया।
डेढ़ दो घंटे बीत गए। मेरे बच्चे भोजन और पानी के लिए व्याकुल थे। मेरी और मेरी पत्नी की हालत बुरी थी। लोगों ने ड्राइवर को मारा तो नहीं, पर उसे बस से उतारकर एक जगह घेर कर रखा। कोई भी दुर्घटना होती है तो पहले ड्राइवर को समाप्त कर देना उन्हें उचित जान पड़ा। मेरे गिड़गिड़ाने का कोई विशेष असर नहीं पड़ा। इसी समय क्या देखता हूँ कि एक खाली बस चली आ रही है और उस पर हमारा बस कंडक्टर भी बैठा हुआ है। उसने आते ही कहा, अड्डे से नई बस लाया हूँ, इस बस पर बैठिए। वह बस चलने लायक नहीं है। फिर मेरे पास एक लोटे में पानी और थोड़ा दूध लेकर आया और बोला, पंडित जी, बच्चों का रोना मुझसे देखा नहीं गया, वहीं दूध मिल गया, थोड़ा लेता आया। यात्रियों में फिर जान आई, सबने उसे धन्यवाद दिया। ड्राइवर ने माफ़ी मांगी। पाठ नौ, मंगर। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ अत्यंत स्वाभिमानी, बलिष्ठ, कर्मठ, स्वामी के प्रति अटूट निष्ठावान मंगर के जीवन पर आधारित है। उसकी वृद्धावस्था में उपेक्षित होने पर क्या स्थिति हो जाती है, लेखक ने इसका अत्यंत सजीव चित्रण किया है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन। व्याकरणिक, अनेकार्थी शब्द, शब्दों से मूल शब्द और प्रत्यय अलग करना, दोहरे उदाहरण चिन्ह। विशेष संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें गरीबों का सम्मान करना चाहिए और उनकी भावना समझनी चाहिए। हट्टा कट्टा शरीर, कमर में भगवा, कंधे पर हल, हाथ में पैना, आगे आगे बैल का जोड़ा। अपनी आवाज़ के हहास से ही बैलों को भगाता मेरी खेत की ओर सुबह सुबह जाता। जब से मुझे होश है, मैंने मंगर को इसी रूप में देखा है। मुझे ऐसा लगता है। हाँ, मुझे याद है, हल के बदले कभी-कभी मुझे भी उसके कंधे पर चढ़ने का सौभाग्य मिल चुका है, लेकिन ऐसे मौके बहुत कम आए हैं, क्योंकि ना जाने मंगर को बच्चों से वह स्वाभाविक स्नेह नहीं जो उसके जैसे लोगों में प्रायः देखा जाता है। उसे देखकर बच्चे भागते ही रहे हैं।
आज जब मंगर अशक्त जर्जर हो चुका है, बच्चे मानो इसका बदला चुकाने को अपनी छोटी छड़ियों से उसे छेड़कर भागते हैं और जब वह झल्लाता है, उन्हें मारने के लिए बुढ़ापे की अपनी लकुटिया खोजता या खींचकर गालियाँ बकने लगता है तो वे खिलखिला पड़ते हैं और उसको मुँह चिढ़ाने लगते हैं। बच्चों से उसकी वितृष्णा क्यों हुई? शायद इसलिए तो नहीं कि उसे जो एक बच्चा नसीब हुआ, वह कमाऊ पूत बनने के पहले ही उसे दगा देकर चल बसा। और जो उसकी एक बच्ची थी जिसकी शादी में उसने इतनी दरियादिली दिखलाई, लेकिन एक बार मुसीबत काटने उसके दरवाजे वह पहुँचा तो दामाद ने ऐसी बेरुखी दिखलाई कि मंगर का स्वाभिमान उसे वहाँ से जबरदस्ती भगा लाया। मंगर का स्वाभिमान, गरीबों में भी स्वाभिमान, लेकिन मंगर की खूबी यह भी रही है। मंगर ने किसी की बात कभी बर्दाश्त नहीं की और शायद अपने से बड़ा किसी को मन से माना भी नहीं। मंगर मेरे बाबा का अदब करता था, शायद उनके बुढ़ापे के कारण। सुना है मेरे बाबूजी को वह बहुत चाहता था, शायद उनके नेक स्वभाव के कारण। ऐसा क्यों? उसका खास कारण मंगर का हट्टा कट्टा शरीर और उससे भी अधिक उसका सख्त कमाऊपन, जिसमें ईमानदारी ने चार चाँद लगा दिए थे। जितनी देर में लोगों का हल दस कट्टा जोतता, मंगर पंद्रह कट्टा जोत लेता और वह भी ऐसा महीन जोतता कि पहली चास में ही सिराऊ मिलना मुश्किल। मंगर को यह बताने की जरूरत नहीं कि कल किस खेत में हल जाएगा। वह शाम को ही सारे खेतों की आर पार घूम आता और जिसकी ताक होती वहाँ हल लिए सुबह सुबह पहुँच जाता। जुताई के वक्त किसी की देखरेख की भी जरूरत नहीं। आम हलवाहों के बीच किसान लठ लेकर पड़े रहते हैं और तो भी वे जी चुराते, ढिलाई करते, आज का काम कल के लिए छोड़ते, यह आदत मंगर में थी ही नहीं। यूँ ही रखवाली चाहे हरी फसल की हो या सूखी पसही की, खलिहान में चाहे बोझों की सील हो या अनाज की रास, मंगर पर सब छोड़कर निश्चिंत सोया जा सकता था। दूसरा ऐसा जन मिलेगा कहाँ, फिर क्यों ना उसकी कद्र की जाए। कभी-कभी बातें कुछ बढ़ भी जाती। एक दिन काफी कहा सुनी हो गई। दूसरी सुबह मंगर हल लेने नहीं आया।
इधर से बुलाहट भी नहीं गई। रुपए हैं तब हलवाहे ना होंगे। कोई नया हलवाहा लेकर खेत जोत गया। उधर दूसरा किसान जाकर मंगर से बोला, मंगर, देख उन्होंने दूसरा हलवाहा कर लिया है। उनके पास रुपए हैं, हजार हलवाहे मिलेंगे। तो तेरा भी शरीर है, हजार गृहस्थ मिलेंगे। चल हमारा हल जोत, तू जो कहेगा मजदूरी दूँगा। मेरा सिर जो दर्द कर रहा है। मंगर ने इसका जवाब दिया और इसका यह सर दर्द तब तक बना रहा जब तक झक मारकर मेरे चाचा जी उसे बुलाने नहीं गए, क्योंकि चार दिनों में ही मालूम हो गया मंगर क्या है। बैलों के कंधे छिल गए, उनके पैर में फाल लग गया। खेत में हल तो चला, लेकिन न ढेला हुआ न मिट्टी मिली। मंगर के बिना काम नहीं चल सकता। चाचा जी उसके दरवाजे पर खड़े हैं। मंगर भीतर घर में बैठा है। मंगर की अर्धांगिनी मकोलिया ने कहा, मालिक खड़े हैं, जाओ मान भी जाओ। कह दे मेरा सर दर्द कर रहा है। मंगर ने चाचा जी को सुनाकर कहा, मंगर चलो आपस में कभी कुछ हो ही जाता है, माफ करो। चाचा जी के स्वर में आरज़ू मिन्नत थी। जाइए उसी से जुतवाइए जिससे चार दिन जुतवाया है। मुझे ले जाकर क्या होगा? आधी रोटी की बचत भी तो होती होगी। यूँ ही नोक झोंक मान मिन्नत। फिर मंगर अपना हलवाही का पैना हाथ में लिए आगे आगे और चाचा जी पीछे पीछे। यह आधी रोटी की बचत क्या? इसे समझा आपने? इसे मंगर का खास इजाफा समझिए। जहाँ गाँव भर के हलवाहे को एक रोटी मिलती, मंगर के लिए डेढ़ रोटी जाती। वह भी रोटी सुअन्न की हो और अच्छी पकी हो, उस पर कोई तरकारी भी जरूर हो, क्योंकि मंगर किसी का कच्चा नमक नहीं खाता। मंगर की सभी शर्तें पूरी होती। लेकिन यह डेढ़ रोटी वह खुद खाता, ऐसा आप नहीं समझें। क्या अपनी अर्धांगिनी के लिए लाता? नहीं। आधी के दो टुकड़े कर कर दोनों बैलों को खिला देता। महादेव मुँह ताके और मैं खाऊं, यह कैसे होगा? मंगर के लिए ये बैल नहीं, साक्षात महादेव थे। मंगर का स्वभाव रूखा और बैलौस रहा है। किसी से लल्लो चप्पो नहीं, लाई लपटाई नहीं, दो टूक बातें, दो टूक व्यवहार। तो भी ना जाने क्यों मंगर मुझे शुरू से ही स्नेह की नजर से देखता रहा है। शायद इसलिए कि मेरे बाबूजी उसे बहुत मानते थे, और वह शायद इसलिए भी कि मैं बचपन से ही टूअर हूँ।
माँ मर गई, पिताजी चल बसे, तभी तो उसने अपना पवित्र कंधा मुझे दिया और जब कुछ बड़ा हुआ तब मैं ननिहाल जाने आने और रहने लगा तो याद आता है मंगर ही मुझे वहाँ पहुंचाता। उसके बलिष्ठ हाथों के उस कोमल स्पर्श का अनुभव आज भी कर रहा हूँ। ज्यों ज्यों बड़ा होता गया, घर से मेरा संबंध टूटता गया। बकौल मंगर मैं तो अपने ही घर का मेहमान बन गया। लेकिन जब जब दो चार दिनों के लिए घर जाता, मंगर को उसी रूप और उसी पेशे में देखा। कपड़ों से मंगर का बैर रहा है। साधारणतः वह हमेशा नंग धड़ंग रहता और मैं कहूँ, मुझे उसका शरीर उस रूप में बहुत ही अच्छा लगता। आज एक कलाकार की दृष्टि से कहता हूँ, मंगर को खूबसूरत शरीर मिला था। काला कलूटा फिर भी खूबसूरत। मंगर का वह काला कलूटा शरीर एक संपूर्ण सुविकसित मानव पुतले का उत्कृष्ट नमूना। लगातार की मेहनत ने उसकी मांसपेशियों को स्वाभाविक ढंग से उभार रखा था। पहलवानों की तरह उसमें अस्वाभाविक उभार नहीं थी। जांघें, छाती, भुजाएँ सब में जहाँ जितनी जैसी गड़त और उभार चाहिए बस उतनी ही। ना कहीं मांस का लौदा, ना कहीं सूखी काठ। लेकिन आज ना वह देवी रही, ना वह कहाड़ रहा। मंगर वह नहीं रहा जो कभी था। गरीबी को वह अपने अक्खड़पन से हमेशा धता बताए रहा, लेकिन उम्र के प्रहारों से वह अपने को बचा नहीं सका। उसकी एक एक चोट उसे धीरे धीरे जर्जर बनाती रही। उसके शरीर की मांस और मांसपेशियाँ ही नहीं गल गई हैं, उसकी हड्डियाँ तक सूख गई हैं। आज का उसका यह शरीर उस पुराने शरीर का व्यंग चित्र मात्र रह गया है। बुढ़ापे के प्रहारों के लिए जो ढाल का काम करती, उस चीज का संग्रह मंगर ने कभी किया ही नहीं। कोई संतान भी नहीं जो बुढ़ापे में उसकी लाठी बनती। उसने इस निरस्त्र कवचहीन योद्धा पर वे सभी तीर छोड़े जो उसके तर्कस में थे। मंगर बुढ़ापे के कारण हल चलाने के लायक नहीं रह गया तो कुछ दिनों तक उससे कुछ फुटकर काम लिए गए, लेकिन यह भी ज्यादा दिनों तक नहीं चल सका। अब एक ही उपाय रह गया था, उसे पेंशन मिले। लेकिन हलवाहों यथार्थ अन्नदाताओं के लिए पेंशन की हमारे अभागे देश में कहाँ व्यवस्था है, और व्यक्तिगत दया का दायरा तो हमेशा ही तंग रहा है। फिर मंगर में जली हुई रस्सी की वह ऐंठन और शायद गर्मी भी है, जिससे दया का बादल हमेशा ही उससे दूर दूर भागता रहा है। उसकी अर्धांगिनी मकौलिया, मंगर की आदर्श जोड़ी।
वही जमुनिया रंग काली कहकर मैं उसको अपमान क्यों करूँ? कुछ हाथ पाँव चलाकर संग्रह कर लेती और दोनों प्राणियों की गुजर चला पाती है। लेकिन यह भी कब तक? क्योंकि वह बेचारी भी दिन दिन छींचती जाती है। मकोलिया मंगर की आदर्श जोड़ी, शारीरिक ढांचे में ही नहीं, स्वभाव में भी। मुँह का बैलौस या फूहड़ कहिए, लेकिन मकोलिया वही नहीं रही। किसी का बच्चा खिला दिया, किसी का कुटान पिसान कर दिया, किसी का गोबर पाथ दिया, किसी का पानी भर दिया और जो कुछ मिला उसमें पहले मंगर को खिलाकर आप पीछे खाने बैठी। किंतु इतना करने पर भी वह हमेशा मंगर की फटकार सुना करती है। मंगर पुरानी झड़प अब ज़्यादातर इसी पर झाड़ता है। भगवान की मर्ज़ी कहकर मंगर जिसके नाम पर अपनी मुसीबतों के बिसर जाने का प्रयत्न करता, उस भगवान ने परसाल उसकी और दुर्गत कर दी। उसे जोरों की अधक पारी उठी। मकोलिया उसकी चिल्लाहट से पसीज किसी दया की मूर्ति से दालचीनी मांग लाई और उसे बकरी के दूध में पीसकर उसका लेप उसके ललाट पर कर दिया। बाईं पुटपुटी पर और आँख पर भी लगा दी। मंगर ने लेप की पहली ठंडाई अनुभव कर कहा, मकोलिया हुक्म बजा लाई, लेकिन यह क्या? जहाँ जहाँ लेप था वहाँ अजीब जलन शुरू हुई। जलन जख्म में बदले और जख्म ने उसकी एक आँख ले ली। जब मैं घर गया, बबुआ जी मेरी एक आँख चली गई, मैं काना हो गया। मंगर रोने लगा। शायद मंगर को मैंने ही पहली बार रोते देखा। मैं उसे ढांढस दे रहा था, लेकिन मेरा हृदय और विपदा अकेली कब रही। पिछले माघ में मैं घर पहुँचा। सुबह धूप निकल आई थी, लेकिन अपने चिर अभ्यास के अनुसार मैं आँखें मूंदे रजाई से लिपटा पड़ा था। थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ गिरने की सी धम धम की आवाज़ होती रही। रजाई मुँह से हटाकर आँखें खोली, देखा सामने पुआल के टाल के नज़दीक एक काला सा अस्थि पंजर बार बार खड़ा होने की कोशिश करता और गिरता है। यह क्या? चौंक कर उठा, उस ओर बढ़ा। यह तो मंगर है। सुना था मंगर को अर्धांग मार गया है। देखा आँखें सजल हो उठी। निकट गया, उसे संभाला, फिर कहा, मंगर पड़े क्यों नहीं रहते? ये कैसी चोट लग रही होगी? पड़े पड़े मन ऊब जाता है बबुआ, मंगर ने जवाब दिया। उफ, नसें ढीली पड़ गईं, खून का सोता सूख गया। लेकिन मानो अब कभी उसमें तरंगे उठती और किसी सूखे सागर की तरह बालू के तट पर सिरधुन पछाड़ खा गिर पड़ती हैं। कैसा करुण दृश्य। पाठ दस। कांटों में राह बनाते हैं। Those who make path amid thorns.
पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि ने बताया है कि विपत्ति आने पर कायर उससे घबराते हैं, वहीं साहसी उनका डटकर सामना करते हैं। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक, विलोम शब्द, अनुप्रास अलंकार, तुकांत शब्द, विशेष संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद। शिक्षा, हमें मुश्किलों से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उनका डटकर सामना करना चाहिए। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पाँव उखड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है। पाठ ग्यारह, चिकित्सा का चक्कर, मैटर ऑफ ट्रीटमेंट। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। चिकित्सा प्रणालियाँ कई प्रकार की हैं और मित्रगण व नाते रिश्तेदार भी। किसी के बीमार पड़ने पर क्या वातावरण होता है, उसका बड़ा सजीव चित्रण हास्य के पुट देते हुए इस पाठ में किया गया है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक, मुहावरे, तद्भव तथा तत्सम शब्द, उद्देश्य तथा विधेय, वाक्यांश के लिए एक शब्द, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, परियोजना कार्य। शिक्षा, जब किसी बीमार व्यक्ति को देखने जाएँ तो उसे कोई गलत सलाह ना दें। मैं बिल्कुल हट्टा कट्टा आदमी हूँ। देखने में मुझे कोई भला आदमी रोगी नहीं कह सकता। मेरी आयु लगभग पैंतीस वर्ष की है।
आज तक मैं कभी बीमार नहीं पड़ा। लोगों को बीमार देखता था तो मेरी बड़ी इच्छा होती थी कि किसी दिन मैं भी बीमार पड़ता तो अच्छा होता। मेरे बीमार पड़ने पर हटले के बिस्कुट, जिन्हें साधारण अवस्था में घर वाले खाने नहीं देते, खाने को मिलते। यूडी क्लोन की शीशियाँ सिर पर कोमल करों से बीवी उड़ेल कर मलती। और सबसे बड़ी इच्छा तो यह थी कि दोस्त लोग आकर मेरे सामने बैठते और गंभीर मुद्रा धारण करके पूछते, कहिए भेड़ब जी, कैसी तबीयत है? किसकी दवा हो रही है? कुछ फ़ायदा हुआ? जब कोई रोनी सूरत बनाकर ऐसे प्रश्न करता, तब मुझे बड़ा मज़ा आता। उस समय मैं आनंद की सीमा के उस पार पहुँच जाता। हाँ तो एक दिन मैं हॉकी खेलकर आया। कपड़े उतारे, स्नान किया। शाम को ही भोजन कर लेने की मेरी आदत है, पर आज मैच में रिफ्रेशमेंट जरा ज़्यादा खा लिया था, इसलिए भूख न थी। श्रीमती जी ने खाने को पूछा। मैंने कह दिया कि आज स्कूल से मिठाई खा कर आया हूँ, कुछ विशेष भूख नहीं है। उन्होंने कहा, विशेष न सही, साधारण सही, मुझे आज सिनेमा जाना है, तुम अभी खा लेते तो अच्छा था। संभव है मेरे आने में देर हो। मैंने फिर इनकार नहीं किया। उस दिन थोड़ा ही खाया। बारह पूरियाँ थीं और वही रोज वाली आधा पाव मलाई। यह सब खाने के बाद पता चला कि प्रसाद जी के यहाँ से बाग बाज़ार के रसगुल्ले आए हैं। रस तो होगा ही। कल तक संभव है कुछ खट्टे हो जाएँ। छह रसगुल्ले निगलकर मैंने चारपाई पर धरना दिया। रसगुल्ले छायावादी कविताओं की भांति सूक्ष्म नहीं थे, स्थूल थे। एकाएक तीन बजे रात को नींद खुली। नाभि के नीचे दाहिनी ओर पेट में मालूम पड़ता था कोई बड़ी बड़ी सुइयाँ लेकर कोच रहा है, परंतु मुझे भय नहीं मालूम हुआ, क्योंकि ऐसे ही समय के लिए औषधियों का राजा, रोगों का रामबाण अमृत धारा की एक शीशी समाप्त हो गई। दर्द में किसी प्रकार की भी कमी न हुई। प्रातःकाल एक डॉक्टर के यहाँ आदमी भेजना पड़ा। डॉक्टर साहब सरकारी अस्पताल के थे। वे एक इक्के पर तशरीफ़ लाए। सूट वाले का इक्के पर आना वैसा ही मालूम हुआ जैसा लीडरों का मोटर छोड़कर पैदल चलना। मैं अपना पूरा हाल भी न कह पाया था कि वे बोले, जबान दिखलाइए। प्रेमियों को जो मज़ा प्रेमिकाओं की आँखें देखने में आता है, शायद वैसा ही डॉक्टरों को मरीजों की जीभ देखने में आता है। डॉक्टर महोदय मुस्कुराए और बोले, घबराने की कोई बात नहीं, दवा पीजिए, दो खुराक पीते पीते आपका दर्द वैसे ही गायब हो जाएगा जैसे हिंदुस्तान से सोना गायब हो रहा है।
हाय, मैं तो दर्द से बेचैन था और डॉक्टर साहब साहित्य का मजा लूट रहे थे। चलते चलते बोले, अस्पताल खुला ना होगा, नहीं तो आपको दवा मंगानी ना पड़ती। खैर, चंद्रकला फार्मेसी से दवा मंगवा लीजिएगा, वहाँ दवाइयाँ ताज़ी मिलती हैं। गरम बोतलों से सेकना भी आरंभ हुआ। सेकते सेकते छाले पड़ गए, पर दर्द में कमी ना हुई। दोपहर हुई, शाम हुई, पर दर्द ने मुझ पर ऐसा प्रेम दिखलाया कि हटने का नाम न लेता था। लोग देखने के लिए आने लगे, मेरे घर पर मेला लगने लगा। ऐसे ऐसे लोग आए कि कहाँ तक लिखूं। हाँ, एक विशेषता थी, जो भी आता एक न एक नुस्खा अपने साथ लेता आता था। किसी ने कहा, अजी कुछ नहीं, हींग पिला दो। किसी ने कहा, चूना खिला दो। खाने के लिए सिवा जूते के और कोई चीज बाकी नहीं रह गई जिसे लोगों ने ना बताया हो। तीन दिन बीत गए, दर्द में कमी ना हुई। लोग आते मुझे देखने के लिए, पर किसी और विषय पर चर्चा छिड़ जाती थी। प्रसाद जी का अमुक नाटक रंगमंच की दृष्टि से कैसा है? राय कृष्णदास हफ्ते में नौ बार दाढ़ी क्यों बनाते हैं? मुझे भी कुछ बोलना ही पड़ता था। ऊपर से पान और सिगरेट की चपत अलग, भला दर्द में क्या कमी होती? आखिर में लोगों ने कहा कि तुम कब तक इस तरह पड़े रहोगे, किसी दूसरे की दवा करो। लोगों की सलाह से डॉक्टर चूहानाथ कातर जी को बुलाने की सलाह हुई। आप लोग डॉक्टर साहब का नाम सुनकर हंसेंगे, पर यह मेरा दोष नहीं है, उनके माँ-बाप का दोष है। यदि मुझे उनका नाम रखना पड़ता तो अवश्य ही कोई साहित्यिक नाम रखता। वे यथा नाम यथा गुण वाले व्यक्ति थे। उनकी फीस आठ रुपए थी और मोटर का एक रुपया अलग। वे लंदन से एफ आर सी एस की डिग्री लेकर आए थे। कुछ लोगों का सौंदर्य रात में बढ़ जाता है, वैसे ही डॉक्टरों की फीस रात में बढ़ जाती है। खैर, डॉक्टर साहब बुलाए गए। आते ही हमारे हाल पर रहम किया और बोले, धीरज रखिए, मिनटों में दर्द गायब हो जाएगा। पानी गर्म करवाइए, तब तक दवा मंगवा लीजिए। एक पर्चे पर उन्होंने दवा लिखी, पानी गर्म हुआ, दो रुपए की दवा आई। डॉक्टर बाबू ने तुरंत एक छोटी सी पिचकारी निकाली, उसमें एक लंबी सुई लगाई, पिचकारी में दवा भरी और मेरे पेट में वह सुई कोंच कर चुभो दी। डॉक्टर साहब मुझे सांत्वना देकर चले गए। उसके बाद मुझे नींद आ गई और मैं सो गया। मेरी नींद कब खुली कह नहीं सकता, पर दर्द में कमी हो चली थी और दूसरे दिन प्रातःकाल पीड़ा रफू चक्कर हो गई थी। कोई दो हफ्ते मुझे पूरी तरह स्वस्थ होने में लगे। डॉक्टर चूहानाथ कातर जी की दवा बराबर पीता रहा।
अठारह आने की शीशी प्रतिदिन आती थी। दवा के स्वाद का क्या कहना, शायद मुर्दे के मुँह में डाल दी जाए तो वह भी तिलमिला उठे। पंद्रह दिन के बाद मैं डॉक्टर साहब के घर गया उन्हें धन्यवाद देने के लिए। मैंने पूछा कि अब तो दवा पीने की कोई आवश्यकता ना होगी। वे बोले, यह तो आपकी इच्छा है, पर यदि काफी एहतियात ना करेंगे तो आपको अपेंडिसाइटिस हो जाएगा। आपकी श्रीमती जी बड़ी भाग्यवती हैं, अगर छह घंटे की देर और हो जाती तो उन्हें जिंदगी भर रोना पड़ता। यह तो कहिए कि आपने समय पर मुझे बुलवा लिया, अभी कुछ दिन दवा पीजिए। इसी बीच डॉक्टर महोदय ने ऐसे ऐसे मर्जों के नाम सुनाए कि मेरी तबीयत फड़क उठी। भला मुझे ऐसे मर्ज हुए जिनका नाम साधारण क्या बड़े पढ़े पढ़े लोग भी नहीं जानते। मालूम नहीं ये मर्ज सब डॉक्टरों को मालूम है या केवल हमारे डॉक्टर कातर जी को ही मालूम है। खैर, मैंने दवा जारी रखी। अभी एक सप्ताह भी पूरा न हुआ था कि दिन के दो बजे एकाएक फिर दर्द रूपी फौजी ने मेरे शरीर रूपी किले पर हमला कर दिया। डॉक्टर साहब ने जिन भयंकर मर्जों का नाम लिया था उनका स्वरूप मेरी रोती आँखों के सामने नृत्य करने लगा। मैं सोचने लगा कि हुआ हमला उन्हीं में से किसी एक मर्ज का। तुरंत डॉक्टर साहब के यहाँ आदमी दौड़ाया गया कि इंजेक्शन का सामान लेकर चलिए। वहाँ से आदमी बिना मांगी पत्रिका की भांति लौट कर आया कि डॉक्टर साहब कहीं गए हुए हैं। इधर मैं हवाई जहाज के पंखे की तेजी के समान करवटें बदल रहा था। इधर मित्रों और घरवालों की कॉन्फ्रेंस हो रही थी कि अब किसे बुलाया जाए, पर निशस्त्रीकरण सम्मेलन की भांति कोई भी न तो किसी की बात मानता था और न ही कोई निश्चय हो पाता था। मालूम नहीं लोगों में क्या-क्या बहसें हुई, कौन-कौन और आयुर्वेदाचार्य रसज्ञ रंजन चिकित्सा मार्तंड के नाम लिए गए। अंत में कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री जी को बुलाने की बात तय हुई। एक सज्जन उन्हें बुलाने के लिए भेजे गए। पैंतालीस मिनट बीत गए, परंतु न वे वैद्य जी आए न भेजे गए सज्जन का कोई पता चला। एक ओर दर्द आयकर की तरह बढ़ता जा रहा था, दूसरी ओर उन लोगों का भी पता नहीं चल रहा था। बेचैनी और भी बढ़ी। अंत में जो साहब गए थे लौटे। वे बोले, वैद्य जी ने बड़े गौर से पतरा देखा और कहा कि अभी बुध के संक्रांति वृत्त से शनि की स्थिरता है। इकतीस पल नौ विपल में शनि बाहर हो जाएगा और डेढ़ घड़ी एकादशी का योग है। इसके समाप्त होने पर मैं चलूँगा। सुनकर मेरा कलेजा कबाब हो गया, मगर वह कह आए थे, अतएव बुलाना भी आवश्यक था।
कोई आधे घंटे बाद वैद्य जी एक पालकी में तशरीफ़ लाए। आकर वे मेरे सामने कुर्सी पर बैठ गए। वे धोती पहने हुए थे और कंधे पर एक सफ़ेद दुपट्टा डाले हुए थे। इसके अतिरिक्त उनके शरीर पर सूत के नाम पर केवल जनेऊ था, जिसका रंग देखकर यह शंका होती थी कि कविराज जी कुश्ती लड़कर आ रहे हैं। वैद्य जी ने कुछ और ना पूछा। पहले पाँच मिनट तक एक हाथ की नाड़ी देखी, फिर दूसरे हाथ की और फिर बोले, वायु का प्रकोप है। यकृत से वायु घूमकर पित्ताशय में प्रवेश कर आंत्र में जा पहुँची है। इसमें मंदाग्नि का प्रादुर्भाव होता है और इसी कारण जब भोज्य पदार्थ प्रतिहत होता है, तब शूल का कारण बनता है। कविराज जी मालूम नहीं क्या बक रहे थे और मेरी तबीयत दर्द और क्रोध से छटपटा रही थी। आखिर मुझसे न रहा गया। मैंने एक सज्जन से कहा, जरा अलमारी में से आपटे का कोष तो लेते आइए। यह सुनकर लोग चकराए। कुछ लोगों को संदेह हुआ कि अब मैं होश में नहीं हूँ। मैंने कहा, दवा तो पीछे होगी, पहले मैं समझ लूँ कि मुझे रोग क्या है। तत्पश्चात वैद्य जी चरक सुश्रुत के श्लोक सुनाने लगे और अंत में कहा, देखिए, मैं दवा देता हूँ और अभी आपको लाभ होगा। पंडित जी ने दवा दी अदरक का रस और कहा कि इस औषधि का सेवन करना होगा। खैर साहब फ़ीस दी गई। किसी प्रकार वैद्य जी से पिंड छूटा। दो दिन दवा की गई। कभी कभी तो दर्द कम अवश्य हो जाता था, पर पूरा दर्द ना गया। वह सीआईडी की तरह पीछा ही ना छोड़ता था। चारपाई पर पड़ा रहने लगा। दिन में मित्रों की मंडली आती थी। वह आराम देती थी कम, दिमाग चाटती थी अधिक। एक सज्जन मुझे देखने के लिए तशरीफ़ लाए थे। वे बोले, साहब, आप लोगों को देश का हर संभव ध्यान रखना चाहिए। आप किसी भारतीय हकीम अथवा वैद्य को ही दिखलाइए। मैंने मन में सोचा कि वैद्य महाराज को तो मैंने दिखा ही लिया, अब हकीम भी सही। हकीम साहब आए। यद्यपि मैं अपनी बीमारी का ज़िक्र और अपनी बेबसी का हाल लिखना चाहता हूँ, पर हकीम साहब की पोशाक और उनके रहन सहन तथा फ़ैशन का ज़िक्र ना करना मुझसे ना हो सकेगा। बनारस में बहुत तेज सर्दी नहीं पड़ती, फिर भी ऊनी कपड़े पहनने का समय आ गया था, परंतु हकीम साहब चिकन का कुर्ता पहने हुए थे। सिर पर बनारसी लोटे की तरह टोपी रखी हुई थी।
पाँव में पायजामा ऐसा मालूम होता था कि चूड़ीदार पायजामा बनवाने वाले थे, परंतु दर्जी ईमानदार था, उसने कपड़ा चुराया नहीं, सबका सब लगा दिया। अथवा यह भी हो सकता है कि ढीली मोहरी के लिए कपड़ा दिया गया हो, दर्जी ने कुछ कतर बयोत की हो और चुस्ती दिखाई हो। जूता कामदार दिल्ली वाला था। हकीम साहब इतने पतले दुबले थे कि मालूम पड़ता था कि उन्होंने अपनी तंदुरुस्ती अपने मरीजों को बांट दी है। हकीम साहब में नजाकत भी बला की थी। रहते थे बनारस में, मगर कान काटते थे लखनऊ वालों के। आते ही मैंने सलाम किया, जिसका उत्तर उन्होंने मुस्कुराते हुए बड़े अंदाज से दिया और बोले, मिजाज कैसे हैं? मैंने कहा, मर रहा हूँ, बस आपका ही इंतजार था। अब यह जिंदगी आपके हाथों में है। हकीम साहब ने कहा, या रब, आप तो ऐसी बात करते हैं जैसे गोया जिंदगी से बेजार हो गए हैं। भला ऐसी गुफ्तगू भी कोई करता है? मरे आपके दुश्मन, नब्ज तो दिखाइए। खुदावंद करीम ने चाहा तो आनन फानन में दर्द रफू चक्कर हो जाएगा। मैंने कहा, अब आपकी दुआ है, आपका नाम बनारस ही नहीं हिंदुस्तान में लुकमान की तरह मशहूर है, इसलिए आपको तकलीफ दी गई है। ठीक है, अब आप इलाज शुरू कीजिए। उन्होंने दस मिनट तक नब्ज देखी, फिर बोले, मैं नुस्खा लिख देता हूँ, इसे वक्त पर पीजिए, इंशाअल्लाह जरूर शिफा होगी। हकीम साहब चलने को तैयार हुए। उठते उठते बोले, जरा एक बात का ख्याल रखिएगा कि आजकल लोग दवाइयाँ बहुत पुरानी रखते हैं, मेरे यहाँ ताज़ी दवाइयाँ मिलती हैं। दर्द फिर कम हो चला, परंतु दुर्बलता बढ़ चली थी। कभी-कभी दर्द का दौरा अधिक वेग से आता था। घर वालों को और मुझे भी दर्द के संबंध में विशेष चिंता होने लगी। कोई कहता था कि लखनऊ जाओ तो कोई एक्सरे का नाम लेता था। किसी किसी ने राय दी कि जल चिकित्सा कीजिए। एक सज्जन ने कहा, यह सब कुछ नहीं, आप होम्योपैथी इलाज शुरू कीजिए, देखिए कितनी शीघ्रता से लाभ होता है। साहब, इन नन्ही नन्ही गोलियों में मालूम नहीं कहाँ का जादू है। साहब जादू का काम करती हैं, जादू का। एक प्राकृतिक चिकित्सा वाले ने कहा था कि आप गीली मिट्टी पेट पर लेपकर धूप में बैठिए, एक हफ्ते में दर्द हवा हो जाएगा। हमारे ससुर साहब एक डॉक्टर को लेकर आए। उन्होंने कहा, देखिए साहब, आप पढ़े लिखे आदमी हैं, समझदार हैं। मैं बीच में बोल उठा, समझदार ना होता तो आपको कैसे यहाँ बुलाता। इसी बीच में मेरी नानी की मौसी मुझे देखने आई। उन्होंने बड़े प्रेम से देखा। देखकर बोली, मैं तो पहले ही सोच रही थी कि यह कुछ ऊपरी खेल है। मैंने पूछा, यह ऊपरी खेल क्या है नानी जी? वे बोली, बेटा सब कुछ किताब में ही थोड़े लिखा रहता है। बात यह है कि तुम पर किसी चुड़ैल का साया है।
वे मेरी स्त्री और माता जी की ओर देखकर कहने लगी, देखो ना, इसकी बरौनी कैसी खड़ी है, कोई चुड़ैल लगी है, किसी ओझा को दिखा देना चाहिए। मैंने कहा, डॉक्टर तो मेरी जान के पीछे लग ही गए हैं, क्या चुड़ैल उनसे भी बढ़कर है? जब सब लोग चले गए तब मेरी पत्नी ने कहा, तुम लोगों की बात क्यों नहीं मान लिया करते? कुछ हो या ना हो, इसमें तुम्हारा हर्ज ही क्या है? मेरे दर्द में किसी विशेष प्रकार की कमी ना हुई। ओझा से तो किसी प्रकार की आशा क्या करता, पर बीच-बीच में दवा भी होती जाती थी। कुछ लाभ अवश्य हुआ, पर पूरा फायदा ना हुआ। मैंने अब पक्का इरादा कर लिया कि लखनऊ जाऊंगा। जो बात काशी में नहीं हो सकती, लखनऊ में हो सकती है। वहां सभी साधन हैं। सब तैयारी हो चुकी थी कि इतने में एक और डॉक्टर को एक मेहरबान बुला लाए। उन्होंने देखा, कहा, जरा मुंह तो देखूं। मैंने कहा, मुंह जीभ जो चाहे देखिए। देखकर बड़े जोर से हंसे। मैं घबराया। ऐसी हंसी केवल कवि सम्मेलन में बेढंगी कविता पढ़ने के समय सुनाई देती है। मैं चकित भी हुआ। डॉक्टर बोले, किसी डॉक्टर को यह सूझी नहीं, तुम्हें पायरिया है, उसी का जहर पेट में जा रहा है और सब फसाद पैदा कर रहा है। मैंने कहा, तो क्या करूं? डॉक्टर साहब ने कहा, इसमें करना क्या है, किसी दंत चिकित्सक के यहाँ जाकर सब दांत निकलवा दीजिए। मैंने अपने मन में कहा, आपको यह कहने में तो कुछ कठिनाई ही नहीं हुई, गोया दांत निकलवाने में कोई तकलीफ ही नहीं होगी। खैर, रात भर मैंने सोचा, फिर मैंने निश्चय किया कि यह डॉक्टर ठीक कहते हैं। दंत चिकित्सक के यहाँ से पूछवाया। उसने कहा कि तीन रुपए दांत तुड़वाने के लिए लगेंगे, कुल दांतों के लिए छियानवे रुपए लगेंगे, मगर मैं आपके लिए छह रुपए छोड़ दूंगा। इसके अतिरिक्त दांत बनवाई के अलग। यह सुनकर पेट के दर्द के साथ सिर में भी चक्कर आने लगे, मगर मैंने सोचा कि जान सलामत है तो सब कुछ है, इतना और खर्च कर लेता हूँ। श्रीमती जी से मैंने रुपए मांगे। उन्होंने पूछा, क्या हुआ? मैंने सारा हाल कह दिया। वे बोली, तुम्हारी बुद्धि कहीं घास चरने गई है। आज कोई कहता है दांत उखड़वा डालो, कल कोई कहेगा बाल उखड़वा डालो, परसों कोई डॉक्टर कहेगा नाक नुचवा डालो, आंखें निकलवा दो। यह सब फिजूल है, फिजूल। खाना ठीक से खाओ, पंद्रह दिन में ठीक हो जाओगे। मैंने कहा, तुम्हें अपनी ही दवा करनी थी तो इतने रुपए क्यों बर्बाद कराए? पाठ बारह, स्वच्छ भारत स्वस्थ Bharat, clean India healthy India. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में भारतीय संस्कृति में शुद्धता, स्वच्छता, पवित्रता तथा स्वास्थ्य के महत्व को बताया गया है। साथ ही वर्तमान समय में स्वच्छ भारत की उपयोगिता को भी उजागर किया गया है।
पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, सरल, संयुक्त व मिश्र वाक्य, सर्वनाम के भेद, विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनाना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, खोजबीन, परियोजना कार्य, शिक्षा। स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छता ज़रूरी। भारत स्वच्छता के महत्व को जानता है, इसलिए भारतीय संस्कृति में स्वच्छता को प्राचीन काल से ही महत्व दिया गया है। हमारी संस्कृति में जो बातें अपनाई गई हैं, वह वैज्ञानिक दृष्टि से प्रमाणित हैं। आज देश में स्वच्छ भारत का नारा गूंज रहा है। चारों ओर स्वच्छ भारत के निर्माण की चर्चा है। उसके बीज हमारी संस्कृति में प्राचीन काल से ही विद्यमान थे। बाहर से घर आने पर हम जूते चप्पलों को घर से बाहर ही उतार देते हैं, जिससे जूते चप्पलों में लगी गंदगी तथा रोगाणु कीटाणु घर के अंदर तक न पहुँच सकें। कच्चे घरों को मिट्टी तथा गोबर से लीपा जाता है ताकि घर का वातावरण शुद्ध हो जाए। प्रत्येक घर के आँगन में तुलसी का पौधा लगाया जाता है ताकि उसकी महक वातावरण को शुद्ध रख सके। इसके साथ-साथ छोटी-मोटी बीमारियों का तुलसी की पत्तियों द्वारा इलाज भी किया जाता था। भारतीय संस्कृति में पीपल के पेड़ का विशेष महत्व रहा है। पीपल को देव वृक्ष के समान माना गया है, क्योंकि वह प्रचुर मात्रा में प्राणवायु अर्थात ऑक्सीजन प्रदान करता है। पीपल के पेड़ को जल चढ़ाकर पूजा जाता है ताकि वह हमेशा हरा भरा रहे। इसके अतिरिक्त भी अनेक पेड़ों का स्वच्छता में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारतीय संस्कृति में योग और ध्यान को भी बहुत अधिक महत्व दिया गया है। योग और ध्यान से ही अनेक ऋषि मुनि तथा महात्मा अनोखी शक्तियाँ प्राप्त कर लिया करते थे। वातावरण की शुद्धि के लिए अनेक हवन किए जाते थे, जिसके द्वारा प्रकृति का संतुलन बना रहता था। समय पर वर्षा, समय पर गर्मी तथा समय पर सर्दी पड़ती थी। समय के अनुसार खेत खलियान लहलहाते थे। आज प्रकृति के असंतुलन के कारण बिन मौसम बरसात होती है। अत्यधिक गर्मी तथा सर्दी की मार झेलनी पड़ती है। नित नई नई बीमारियाँ जन्म ले रही हैं। फल सब्जी आदि का कोई समय नहीं रहा है।
स्वच्छ भारत का जो सपना किसी जमाने में सच था, आज वह सपने के रूप में हमारे सामने है। भारतीय संस्कृति में केवल शहर या गाँव ही स्वच्छ नहीं रखे जाते थे, बल्कि तन, मन तथा सब कुछ स्वच्छ रखा जाता था। आज फिर से स्वच्छ भारत की गूंज सुनाई दे रही है। यह गूंज सीमित नहीं, असीमित है। इसमें किसी एक क्षेत्र की नहीं, अपितु संपूर्ण भारत की स्वच्छता जुड़ी है। जो पहले सच था, आज वह सपना है और आज का यह सपना जल्दी ही सच बन सकता है। बस जरूरत है तो हर देशवासी के मिलकर चलने की तथा देश के प्रति अपने कर्तव्य का निर्वाह करने की। हमें यह समझना होगा कि जब देश स्वच्छ होगा तो देशवासी भी स्वस्थ होंगे और जब देशवासी स्वस्थ होंगे तो देश उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होगा। नहीं एक का, नहीं अनेक का, जन जन का हो सपना, नहीं नगर, नहीं गाँव, स्वच्छ भारत हो अपना। पाठ तेरह, फूल का मूल्य, प्राइस ऑफ़ फ्लावर। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में बताया गया है कि भगवान को तृप्त करने के कई रास्ते हैं। उन तक पहुँचना हो तो उन्हें श्रद्धा और भक्ति के द्वारा आसानी से पाया जा सकता है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, मुहावरे, तत्सम तथा तद्भव शब्द शब्द युग्म, विशेष संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, कला संबद्धता। शिक्षा, सच्ची श्रद्धा के सामने सब तुच्छ है। शीतकाल के दिन थे। शीतकाल की प्रचंडता के कारण पौधे पुष्पविहीन थे। वन उपवन में उदासी छाई हुई थी। फूलों के अभाव में पौधे श्रीहीन दिखाई दे रहे थे। ऐसे उदास वातावरण में एक सरोवर के मध्य कमल का फूल खिला हुआ देखकर उसका माली प्रसन्न हो उठा। उस माली का नाम सुदास था। ऐसा सुंदर फूल तो कभी उसके सरोवर में खिला ही नहीं था। सुदास उस फूल की सुंदरता पर मुग्ध हो उठा। उसने सोचा कि मैं यदि यह पुष्प राजा साहब के पास लेकर जाऊँगा तो वह प्रसन्न हो उठेंगे। राजा साहब पुष्पों की सुंदरता के दीवाने थे। इस शीतकाल में जब पुष्पों का अभाव है, तब इतना सुंदर पुष्प देखकर उसे इसका मनचाहा मूल्य मिलने की उम्मीद थी।
उसी समय एक शीत लहर आई। सुदास को लगा कि यह पवन भी कमल के खिलने पर अपनी प्रसन्नता प्रकट कर रही है। माली को यह सब शुभ लक्षण लगे। वह सहस्रदल कमल के फूल को देखकर मन ही मन फूला नहीं समा रहा था। वह उस फूल को लेकर राजमहल की ओर चल पड़ा। वह मनचाहे पुरस्कार की कामना में डूबा हुआ था। राजमहल पहुंचकर उसने राजा को समाचार भिजवाया। वह विचार मग्न था कि अभी उसे राजा बुलाएँगे। राजा इस सुंदर पुष्प को देखकर अत्यंत प्रसन्न हो उठेंगे। अच्छे मूल्य की अभिलाषा में वह यत्नपूर्वक उस पुष्प को पकड़े हुए प्रेम पूर्वक निहार रहा था। राजमहल के बाहर खड़ा वह राजा द्वारा बुलाए जाने की प्रतीक्षा कर ही रहा था कि तभी राजपथ पर जाता हुआ एक सभ्य पुरुष कमल की फूल की सुंदरता पर मुग्ध होकर सुदास के पास आकर पूछने लगा, फूल बेचोगे? मैं तो यह फूल राजा के चरणों में अर्पित करना चाहता हूँ। सुदास यह उत्तर देकर चुप हो गया। तुम यह फूल राजा को देना चाहते हो, किंतु मैं तो यह फूल राजाओं के भी राजा के चरणों में अर्पित करना चाहता हूँ। भगवान तथागत यहाँ पधारे हैं। बोलो, तुम इसका क्या दाम लेना चाहते हो? मैं चाहता हूँ कि मुझे इसके बदले एक माशा स्वर्ण मिल जाए। उस पुरुष ने तत्काल यह मूल्य स्वीकार कर लिया। तभी शहनाइयाँ बज उठी, मंगल वाद्य बज उठे। सुंदर थाल सजाए हुए सुंदर युवतियों का झुंड उधर ही चला आ रहा था। राजा प्रसेनजीत पैदल ही भगवान बुद्ध के दर्शनों के लिए जा रहे थे। नगर के बाहरी भाग में वे विराजमान थे। सुदास के पास कमल का फूल देखकर वे प्रसन्न हो उठे। इस प्रचंड शीत में फूल कहीं ढूँढने से भी नहीं मिल रहे थे। ऐसे में इतने सुंदर पुष्प को देखकर उनका मोहित होना स्वाभाविक ही था। उनकी पूजा की थाली में पुष्प की ही कमी थी। राजा ने सुदास से पूछा, इस फूल का क्या मूल्य लोगे? सुदास बोला, महाराज, फूल तो यह सज्जन ले चुके हैं। कितने में? एक माशा स्वर्ण में। मैं तुम्हें इस पुष्प के बदले दस माशा स्वर्ण दूँगा। राजा की वंदना करके उस सज्जन ने कहा, सुदास, मेरी तरफ़ से बीस माशे स्वर्ण ले लो। राजा से निवेदन करते हुए वह सज्जन बोला, महाराज, आप तथा मैं दोनों ही तथागत के चरणों में यह पुष्प अर्पित करना चाहते हैं। इसलिए आप और मैं इस समय राजा या प्रजा न होकर दो भक्तों की तरह ही व्यवहार करें तो ज़्यादा उचित रहेगा। भगवान की दृष्टि में सभी भक्त एक समान होते हैं।
मधुर वाणी में राजा प्रसेनजीत ने कहा, भक्तजन, मैं आपकी बात सुनकर प्रसन्न हुआ। आप इस पुष्प के लिए बीस माशा दे रहे हैं तो मैं इसका मूल्य चालीस माशा स्वर्ण देने के लिए तैयार हूँ। तो मेरे भक्त के वाक्य पूरा करने से पहले ही सुदास बोल पड़ा, हे राजन एवं भक्तजन, आप दोनों ही मुझे क्षमा करें, मुझे यह पुष्प नहीं बेचना है। इतना कहकर वह वहाँ से चल पड़ा। वे दोनों आश्चर्यपूर्वक उसे देखते रह गए। सुदास पुष्प लेकर गौतम बुद्ध के स्थान की ओर चल पड़ा। वह सोच रहा था कि जिस बुद्ध देव को देने के लिए ये दोनों इस पुष्प की इतनी कीमत देने को तैयार हैं, यदि मैं स्वयं ही उन्हें यह पुष्प अर्पित करूँ तो मुझे और अधिक धन की प्राप्ति होगी। उसने देखा कि एक वट वृक्ष के नीचे महात्मा बुद्ध ध्यान मग्न पद्मासन अवस्था में बैठे थे। उनके मुख पर एक अद्भुत आभा थी, चेहरे पर अद्भुत तेज था, ओठों पर हास्य की स्मित रेखा थी। पूरा व्यक्तित्व एक अनूठा प्रभाव लिए हुए था। सुदास उन्हें देखकर अपने होशो हवास भूलकर आदरपूर्वक निर्निर्मेष भाव से उन्हें निहारने लगा। आगे बढ़कर उसने आदरपूर्वक उनके चरणों में वह फूल अर्पित कर दिया। उसका तन मन एक अलौकिक सुख का अनुभव कर रहा था। महात्मा बुद्ध ने उससे प्रश्न किया, हे वत्स, क्या चाहिए? आपकी क्या इच्छा है? सुदास मधुर स्वर में बोला, कुछ नहीं, बस आपका आशीर्वाद चाहिए। पाठ चौदह, सूरदास के पद, वर्सेस ऑफ सूरदास। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में बाल कृष्ण की लीलाओं का मनोहारी चित्रण किया गया है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक, ब्रज भाषा के शब्दों का हिंदी रूप लिखना, पद की पंक्तियों का हिंदी में अनुवाद करना, संज्ञा शब्द लिखना। विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, कला संबद्धता। शिक्षा, माँ बच्चों के लिए सबसे प्रिय होती है। एक, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, भोर भयो गैयन के पाछे, मधुबन मोहि पठायो। चार पहर बंसी बट भटकयो, साँझ परत घर आयो। मैं बालक भैयन को छोटो, छींकों के ही विधि पायो। ग्वाल बाल सब बैर परे हैं, बर बस मुख लपटायो।
तेरे जिए कछु भेद उपजीहे, जानी परायो जायो। यहले अपनी लकुटी कमरिया, बहुते नाच नचायो। सूरदास तब बहसी जसोदा, ले उर कंठ लगायो। दो, मैया कबही बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोहिन दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। काचू दूध पियाबत पची पची, देती ना माखन रोटी। सूर चिर जैवो दो भैया, हरि हलधर की जोड़ी। तेरी सौ मेरी सुनी मैया, अबही बिहाहन जैहूँ। सूरदास हवे कुटिल बराती, गीत सुमंगल गेहूँ। तीन, मैया मोही दाओ बहुत खिजायो, मोसो कहत मोल को लीनो, तोही ज सुमति कब जायो। गोरे नंद जसोदा गोरी, तू कत श्याम शरीर। चुटकी दे दे हसत ग्वाल सब, सीखे देत बलबीर। तू मोही को मारन सीखी, ताहू कबहू न खीजे। मोहन मुख ये रीस की बातें, ज सुमति सुनी सुनी रीझे। सनहु कान्हा बलभद्र चबाई, जनमत ही को धूत। सूर श्याम मोही गोधन की सौ, हो माता तू पूत। चार, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ, जैहूँ लोटी धरनी पर अबही, तेरी गोद न अहियों। सुरभि कौ पै पान न करहियों, बेनी सिर न गुहइयों। हवइयों पूत नंद बाबा को, तेरो सूत न कहियों। आगे आओ बात सुनी मेरी, बलदेवही न जनहियूं। हँसी सुमझावती कहती जसोमति, नई दुल्हनिया देहूं। पाठ पंद्रह, शरणागत की रक्षा, प्रोटेक्शन ऑफ रिफ्यूजी। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में राजस्थान के रणथंभौर के राजा राणा हम्मीर की कर्तव्य निष्ठा का वर्णन किया गया है। राजपूत राजा हम्मीर ने शरण मांगने आए दिल्ली के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी के भगौड़े सिपाही माहम शाह को शरण देकर अपने कर्तव्य का पालन किया, लेकिन उन्हें इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ी। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन। व्याकरणिक, एक शब्द के लिए वाक्यांश लिखना, रचना के आधार पर वाक्य के भेद, सरल, संयुक्त, मिश्र वाक्य, यौगिक शब्द, संधि विच्छेद।
विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, कला संबद्धता, परियोजना कार्य, शिक्षा, हमें शरण मांगने वाले को अवश्य शरण देनी चाहिए। रणथंभौर के राजा हमीर अपने दरबार में बैठे अपना राजकाज देख रहे थे कि किसी ने पुकारा, मैं आपकी शरण में आया हूँ महाराज। हमीर ने आँखें ऊपर करके देखा कि एक बहादुर मुसलमान उनके सामने था। उसका सिर झुका हुआ और गला व्यथा से भर्राया हुआ था। कौन हो तुम? हमीर ने पूछा। महाराज, मैं दुखिया हूँ, मेरे प्राण संकट में हैं, आपकी शरण में आया हूँ। आगंतुक ने पूरी कहानी कह सुनाई। मेरा नाम माहम शाह, काम सिपाहीगिरी, बादशाह अलाउद्दीन खिलजी का खादिम। एक मामूली बात पर बादशाह नाराज़ हो गए और मेरे लिए फांसी का हुक्म दे दिया। वे घड़ियाँ नज़दीक थीं जब फांसी का फंदा दम घोट देता और मेरी लाश को चील और कुत्तों के लिए फेंक दिया जाता कि मैं जेल से फरार हो गया और अपने प्राणों की रक्षा के लिए आपकी शरण में हाजिर हूँ। मेरी रक्षा कीजिए महाराज। हमीर ने गौर से माहम शाह को देखा। वह बहुत घबराया हुआ था। दिल्ली और रणथंभौर के बीच तो राजपूतों के कई राज्य हैं। तुम उनमें क्यों नहीं गए माहम? हमीर ने गंभीरता से पूछा। दीन भाव से माहम ने कहा, महाराज, मैं सबके दरवाजे गया। सबने मुझे सहानुभूति दी, पर कोई शरण न दे सका, क्योंकि मैं दिल्ली के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी का भगौड़ा हूँ और मुझे शरण देकर कोई उन्हें नाराज़ नहीं करना चाहता। हमीर ने अपने सलाहकारों को देखा और अनुत्साहित पाया। उनकी राय थी, महाराज, माहम शाह की तलवार आज आपकी शरण में है, पर कल तक वह हमारे खून की प्यासी थी। हम उसे अपनी छाया में लेकर दिल्ली के तख्त की लपलपाती क्रोधग्नि को न्योता क्यों दें? यह दिल्ली के तख्त की लपलपाती क्रोधग्नि को न्योता देने की बात नहीं है। सरदारों, यह कर्तव्य का प्रश्न है, आन का प्रश्न है। जब माहम इस द्वार से लौटेगा तो स्वर्ग में हमारे पूर्वज क्या सोचेंगे? क्या उन्हें स्वर्ग के सुख साज में कांटों की चुभन का अनुभव ना होगा? हमीर ने आवेश में पूछा। सरदारों ने कहा, क्षमा करें महाराज, आपकी बात परम पवित्र है, पर कर्तव्य की भी एक सीमा है। कर्तव्य की सीमा? कड़क कर हमीर ने पूछा। कर्तव्य की सीमा है कर्तव्य पालन। कर्तव्य के पालन में सुख मिलेगा या दुख, जय होगी या पराजय, यह दुकानदारी की वृत्ति राजपूतों को शोभा नहीं देती। माहम शरणार्थी है, शरणार्थी की रक्षा राजपूत का कर्तव्य है, यह कर्तव्य हमें पूरा करना है। फिर इससे दिल्ली का बादशाह नाराज़ हो या दुनिया का बादशाह।
सामंत सरदार भी अब महाराज की भावधारा में बहकर व्यवहार बुद्धि से दूर भावना के क्षेत्र में पहुँच गए थे। उनके मुँह से निकला, धन्य महाराज। हमीर ने कहा, माहम शाह, रणथंबोर अब तुम्हारा घर है, आराम से यहाँ रहो और विश्वास रखो कि अब किसी की हिम्मत नहीं कि तुम्हारी तरफ़ तिरछी आँखों से देखे। कोई कष्ट हो तो हमें कहना, जाओ। जल्दी ही यह खबर दिल्ली के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी तक पहुँची तो वह तमतमा उठा। हम्मीर की यह हिमाकत कि मेरे चोर को आसरा दे। क्या तुम नहीं जानते हम्मीर, जो तुमने माहम को अपनी छत दी? खैर, मैं भूलों को माफ़ करना जानता हूँ, कोई बात नहीं, माहम को अपनी देखरेख से मेरे सुपुर्द करो और अपने कसूर की माफ़ी मांगो। अलाउद्दीन का यह संदेश हम्मीर के पास पहुँचा तो वह मुस्कुराया। उसने लिखा, माहम को शरण दी है, कोई नौकर नहीं रखा और अपना सर्वस्व लुटाकर भी शरणागतों की रक्षा करना मेरी जाति के संस्कार हैं। सपने में भी उम्मीद न रखिएगा कि माहम को मैं आपके दरवाजे लाऊँगा। अब जो मुनासिब समझे कीजिए। जवाब क्या था? एक पलीता था जिसने खिलजी के बारूद में आग लगा दी और उसने कुछ दिन बाद ही अपनी फौजों के साथ रणथंबोर का किला घेर लिया। लड़ाई झगड़े से क्या फ़ायदा? हमीर, लाओ माहम को मुझे सौंप दो। खिलजी का यह आखिरी संदेश था। लड़ाई से नहीं डरता और जीवन की आखिरी घड़ी तक माहम की रक्षा करूँ। हमीर का यह आखिरी उत्तर था। दूसरे दिन रणदुमदुभी बज उठी। ऊँची पहाड़ी पर बना रणथंबोर का किला और चारों ओर फैली शाही फौजें। एक तरफ़ अपने बादशाह के लिए लड़ने वाली फौजें तो दूसरी तरफ़ अपनी आन पर मर मिटने वाले सिपाही। एक तरफ़ भरपूर साधन तो दूसरी तरफ़ भरपूर आन। लड़ाई क्या थी? यह बात की बाजी और यह बाजी जिसका निशाना एक आदमी के प्राण और इस एक प्राण के लिए हज़ारों प्राण सरसों के दानों की तरह हथेली पर। दोनों तरफ़ हज़ारों योद्धा काम आए। बादशाह की ताकत जितनी छीजती दिल्ली उसे पूरा कर देती, पर हम्मीर की शक्ति धारा की जो लहर बह जाती फिर न लौटती। हर टूटती तलवार सौ को निन्यानवे करती और हर गिरता सिपाही हज़ार को नौ सौ निन्यानवे। व्यय के रास्ते खुले हुए थे, आय के बंद। कुबेर का कोष भी यूँ कब तक टिक पाता। हमीर उस दिन कुछ सोच रहे थे कि माहम शाह आकर खड़े हो गए। कहिए शाह साहब, क्या बात है? हमीर ने कहा। माहम शाह को चुप देखकर हमीर ने पूरी गंभीरता से कहा, शाह साहब, ये बच्चों का खेल नहीं, युद्ध है। फिर क्या आप नहीं जानते कि मैं एक राजपूत हूँ, जो वचन दे चुका हूँ उसे मरते दम तक निभाऊँगा। इस लड़ाई में आपकी बहादुरी का चमत्कार देखकर मैं बहुत खुश हूँ। हार जीत तो किस्मत के दो किनारे हैं, इनकी फ़िक्र न कीजिए।
लड़ाई चलती रही, सामान और सिपाही घटते रहे। एक दिन भंडारी ने खबर दी, आज खाने का सामान खत्म है। रणथंभौर के किले में एक सभा हुई कि अब क्या हो। माहम शाह ने बहुत खुशामद की। वह बहुत गिड़गिड़ाया कि उसे बादशाह को सौंपकर सुलह कर ली जाए, पर अब उसके प्रस्ताव का समर्थक वहाँ कोई न था। सच्चाई यह है कि हमीर और उनके साथियों के सामने यह प्रश्न ही न था कि हम कैसे बचें। उनकी विचार दिशा तो केवल ये थी कि हम कैसे लड़ें। भावुकता का ऐसा ज्वार विश्व के इतिहास में शायद ही और कहीं आया हो। फैसला हुआ कि कल किले का द्वार खोल दिया जाए और जमकर युद्ध हो। इस युद्ध का स्पष्ट अर्थ था आत्माहुति, सर्वस्व समर्पण। जीत की कामना सिपाही को उत्साह देती है तो विजय की आशा उसे बल। कामना और आशा के झूले पर इधर से उधर झूलने वाले ये सिपाही न थे। इन्हें झूलना नहीं, झूमना था। इन्हें भुजना नहीं, जूझना था। किले में यौवन की किलकारियाँ भरती इन स्त्रियों का क्या होगा? उन्होंने फैसला किया कि किले के द्वार खुलने से पहले जौहर करेंगी। अब वे निश्चिंत थे, जैसे उन्हें जो काम करना था कर चुके थे। रात को वे सब सो रहे थे, सुबह जल्दी उठने के लिए, और सुबह उनको जल्दी उठना था, हमेशा को सोने के लिए। ऐसी जीवंत नींद रात के सितारों ने फिर नहीं देखी। यह वे आपस में अब भी कहा करते हैं। क्या आत्मा की अमरता का ऐसा विश्वास और मृत्यु का इतना मनोरम विवरण इतिहास के किसी और पृष्ठ में भी इतने प्रदीप्त रूप में लिखा गया है? पौ फटी, किले का द्वार खोल दिया गया और रणथंभौर के योद्धा रण में कूद पड़े। रण था यह दिल्ली की फौजों के लिए, रणथंभौर वालों के लिए तो आत्मदान का यज्ञ था। माहम और हम्मीर साथ साथ आगे बढ़े और काल बनकर बरसे। दूसरे सिपाही भी खून की आखिरी बूंद तक लड़े। रणथंभौर की ये शहादतें, ये बलिदान, ये कुर्बानियाँ वीरता के इतिहास में अपना जोड़ नहीं रखती और आज सदियों बाद भी उनसे अगरबत्तियों सी जीवन के सौरभ की भीनी एवं प्रेरक सुगंध आ रही है। पाठ सोलह, फ्रांस। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। यात्रा कहीं की भी हो, वह हमारे मन में उत्साह व प्रसन्नता का संचार करती है और फिर अगर यह यात्रा फ्रांस जैसे सुंदर देश की हो तो फिर तो कहने ही क्या।
पाठ का उद्देश्य, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, एकार्थक प्रतीक होने वाले शब्द, मूल शब्द तथा उपसर्ग अलग करना, स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग शब्दों को अलग-अलग लिखना, दिए गए शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाकर रिक्त स्थान भरना। विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, खोजबीन, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें नए-नए स्थानों की यात्रा करनी चाहिए। दुनिया का सबसे सुंदर माने जाने वाला शहर पेरिस मेरे लिए रेखा गणित की तरह था। चारों ओर फैले खेत, जिसके हर हिस्से का अपना ही रंग, कुछ हरे या भूरे तो कुछ पीले, और उसके बीच खपरेल की लाल छतें, फिर बीच से गुजरने वाला रास्ता साक्षात चित्र की तरह। फ्रांस और फ्रेंच लोगों के बारे में हमने सिर्फ सुना था, सच्चाई अब ढूंढ निकालनी थी। कितनी ही बातें कही सुनी जाती हैं, पर हम जब तक वहाँ जाते नहीं तब तक उसका अर्थ समझ पाना मुश्किल होता है। मन में शक, उत्सुकता और कौतूहल का तूफान उठ रहा था। यद्यपि दो विभिन्न जगहों की तुलना हो नहीं सकती, पर फ्रांस की गोद में पेरिस के सिवाय भी बिन देखे सुने अनेक अनमोल रत्न छुपे हैं। दक्षिण फ्रांस तो पृथ्वी का स्वर्ग ही है। लोग पेरिस को ही फ्रांस समझ लेते हैं, लेकिन पेरिस की आबादी में ज्यादा प्रतिशत विदेशियों का है, जो यहाँ आकर बस गए हैं और सही ढंग से उनमें समा गए हैं। जब फ्रांस विश्व कप जीतता है तो उल्लास मनाने वालों की भीड़ में सिर्फ खास फ्रेंच ही नहीं होते हैं, उनमें होते हैं अल्बेरियन, मोरक्कन, ट्यूनेशियन और कई अफ्रीकी देशों के लोग। यह फ्रांस की अपनी बहुराष्ट्रीय संस्कृति है। फिर से घर बसाते समय ध्यान आया कि भाषा हमें हर पल एहसास दिलाती है कि हम विदेशी हैं। लगा यदि हमें यहाँ जीना है तो इनकी भाषा सीखनी होगी और खुद को इनकी संस्कृति में ढालना होगा, उनमें से एक बनना होगा, वरना हम तो चिड़ियाघर के एक और नमूने बनकर रह जाएँगे। एक बार अपना देश छोड़ा तो हम अपने लोगों के लिए परदेसी बन जाते हैं, और अब इस देश में भी यदि विदेशी बनकर रहना पड़े तो हम ना घर के ना घाट के रहेंगे। हमने सुना था कि फ्रेंच अंग्रेजी जानकर भी बोलना नहीं चाहते। असल बात तो यह है कि फ्रेंच लोगों के लिए अंग्रेजी बोलने की कोई वजह ही नहीं है।
फ्रेंच भाषा अपने आप में ही संपूर्ण स्वावलंबी है। विज्ञान के साथ वह भी अपना आविष्कार करती आई है। उसे अंग्रेज़ी की ज़रूरत क्यों हो? यदि इस बात का गर्व इनको हो भी तो उसमें बुराई क्या है? स्कूल में विदेशी भाषाएँ सिखाई जाती हैं, लेकिन फ्रेंच स्वभाव से ही आलसी होते हैं। वे आपकी भाषा सीखने से बेहतर आपको अपनी भाषा सिखाना समझते हैं। इस तरह पहले थोड़ी मेहनत उठाने के बाद उनका काम सहज हो जाता है। वे घमंडी नहीं होते हैं और शायद यही वजह होगी कि वे आपकी फ्रेंच गलतियों पर हँसते नहीं, बल्कि आपको प्रोत्साहन देते हैं और प्रशंसा भी करते हैं। ऐसे वातावरण में हमारे लिए भाषा सीखना काफ़ी सरल बनता गया। पहले कुछ महीने ज़िंदगी बहुत कठिन बन गई थी। हम अपने रोज़मर्रा के काम भी एक आह्वान की तरह झेलते। शाम को अपनी एकाकी खिड़की से सामने का विस्तृत शहर देखते। अकेलापन और उदासी शाम में ढलती और सामने का वही दृश्य अंधेरे में डूबने से पहले ही हज़ारों बत्तियों की टिमटिमाहट से जाग उठता और फिर से रोशनी उनमें आकार भर देती। एफिल टावर पर हज़ारों रोशनियाँ झूल उठती। रह रहकर सामने बहती सैन नदी से गुजरने वाले जहाज़ की फोकस लाइटें सारी इमारतों को चौंधिया कर निकल जाती। रास्ते पर गाड़ियों के झुंड एक दूसरे का पीछा करते और हमारी अनाथ आँखों से यादें टपकती। हम झट से टेलीविज़न के सामने बैठ जाते और कानों पर पड़ने वाले निरर्थक शब्दों में अर्थ खोजते। धीरे धीरे भाषा पर काबू आने लगा, जान पहचान बढ़ी और साथ ही नौकरी भी मिली। हमारा विश्व व्यापक होने लगा। यहाँ खास परिचय की ज़रूरत नहीं होती। लिफ्ट में, बस स्टैंड पर या बगीचे में अगल बगल के व्यक्तियों से बात करनी हो तो आज मौसम अच्छा है, इतना ही कहना काफ़ी होता है और बात चल पड़ती है। फ्रेंच बातूनी होते हैं, अनौपचारिक होते हैं। आप किस देश के हैं? इस सवाल से आपका छुटकारा नहीं। फिर भारत एक विषय बन जाता है। वैसे उनका अपना एक खास विषय है, जिसे वे चाव से तल्लीन होकर सुनाते हैं। कर यानी टैक्स। यहाँ स्पेशल सिक्योरिटी का कानून है। हर बेकार या वृद्ध नागरिक सरकार की तरफ़ से मदद पाता है। कई बार तो कम तनख्वाह की नौकरी करने से ज़्यादा मुनाफा इस सरकारी अनुदान से हो जाता है। फ्रांस में हज़ारों की तादाद में विदेशियों को आश्रय मिलता आया है और इन आश्रितों पर सरकार को काफ़ी खर्च करना पड़ता है। सरकार ये सारे खर्चे कर के रूप में नागरिकों से वसूल करती है। लोगों की रोजी रोटी के हिस्से बढ़ते हैं और बेकारों की संख्या बढ़ती है। इसलिए ही टैक्स की कहानी हर फ्रेंच की जुबानी सुनने को मिलती है।
भाषा के साथ साथ हमने फ्रेंच खाने की मेज की तरफ़ भी अपना ध्यान बढ़ाया। खाने की मिसाल नहीं, इनके पारंपरिक रेस्तरां छोटे घरेलू ढंग के होते हैं। खाने में जो चीज़ पकती है, उसका खुद का स्वाद टिकाए रखना और सा या मसाले से सिर्फ़ जायका बढ़ाना, ये इनका अपना हुनर है। फ्रांस में खाना एक श्रृंगार है, एक यज्ञ है। मेज लगाना उसी का एक अनिवार्य भाग है। हर पदार्थ को रखने के लिए एक अलग विशिष्ट प्लेट, अपना चम्मच और कांटा। हर खाने के पकाने का ढंग, सामग्री अपनी अपनी क्या याद रखूँ और क्या छोड़ूं? यदि हम उनके खाने का मर्म समझ सके तो उनके बेसमेंट वाले पत्थरों की दीवारों के छोटे और पारंपरिक रेस्तरां में मोमबत्ती की रोशनी के तले उनके खास हरे सलाद, फ्रेंच बगेत, ब्रेड, फवाया, बतख का लीवर, जो उनकी विशिष्टता है, के साथ उन्हीं की तरह उस मेज पर अपनी शाम लुटा दें। अक्सर हम पाश्चात्य देशों को एक नज़र से देखते हैं और उन्हें एक ही समझते हैं, लेकिन यूरोप और अमेरिका दो अलग खंड तो हैं ही, उनकी संस्कृति, रहने का ढंग, खाने का तरीका, सोचने का ढंग, उनकी आदतें, उनके विचार सब कुछ ही काफ़ी अलग हैं, जबकि वे सभी एक ही दिशा में अग्रसर हो रहे हैं। फ्रेंच समाज परिवार से काफ़ी जुड़ा होता है। बच्चों पर उनके अभिभावक हर तरह से ध्यान देते हैं, उनके शिक्षण पर खर्च करते हैं और अपने पैरों पर खड़े होने तक बच्चे अपने माता-पिता के साथ ही रहते हैं। लेकिन इसी के साथ-साथ वे उन्हें स्वावलंबी बनाते हैं। बड़े कभी भी बच्चों के निर्णय के आड़े नहीं आते और अपने विचार उन पर नहीं लादते, ना ही कभी कोई अपेक्षा रखते हैं। उनका नाता दिए की तरह होता है, एक दिया दूसरे दिए को जलाता है। बच्चे साधारणतः 22 साल की उम्र में अपना घोंसला अलग बनाने में लग जाते हैं। संयुक्त परिवार की पद्धति नहीं, लेकिन संबंधियों से प्रेम और संबंधों की गर्माहट बनी रहती है। आमतौर पर विद्यालय के समय स्थापित दोस्ती मरते दम तक टिकी रहती है, पर यहाँ आप यदि पड़ोसी या काम या नौकरी से संबंधित जगहों पर सालों तक किसी से मिलते रहें तो भी ये संबंध घर तक नहीं आते। जान पहचान की कड़ी को दोस्ती में बदलते हमने कम ही देखा है। कहते हैं पेरिस कभी सोता नहीं, यह सच है। रात के किसी भी प्रहर यहाँ सड़कों पर लोग आते जाते दिखाई देते हैं। हमें सबसे अचरज इस बात का हुआ कि लड़कियाँ और महिलाएँ देर रात तक बिना डर या झिझक के अकेले घूम फिर सकती हैं।
उन्हें किसी तरह के खतरे या छेड़छाड़ का सामना नहीं करना पड़ता। इसका कारण या तो आप शासन व्यवस्था कहिए या फिर सामाजिक गठन। फ्रांस और भारत के संबंध अच्छे हैं, इसमें संदेह नहीं, लेकिन फ्रेंच लोगों का भारत और भारतीय लोगों के प्रति जो प्रेम और आदर है और हमारी संस्कृति और आचार विचार रहन सहन के बारे में जो एक अनोखा कौतूहल है, वह बयान नहीं किया जा सकता। हमारा इतिहास, धर्म, हमारी संस्कृति, हमारी कला उन्हें आकर्ष यहाँ आकर भारतीय होने के फायदे हमें समझ में आने लगे। धीरे धीरे हम यहाँ सामान्य जीवन जीने लगे और बदलने भी लगे। पहले हमारे हर विषय में अपने मत बने हुए थे, अटल थे, चाहे वो गलत ही क्यों ना हो, लेकिन उन्हें ज़ाहिर करना और लोगों पर लादने का प्रयास लगातार करते थे। लेकिन अब हर विषय का दोनों तरफ़ से विचार करना, उन्हें तोलना, दूसरों के विचारों को गंभीरता से सोचना परखना, बोलने से पहले सुनना, ये सारी बातें हमारी आदतों में ढल गई हैं। विचारों में सरलता और उदारता अपने आप आ गई है। पता नहीं ये भी शायद फ्रेंच प्रभाव है। चीज़ और इत्र के प्रेमी इस भूमि ने अपने देश में सारे विश्व का साहित्य उड़ेल दिया है। हमने यहाँ किताबों की दुकानों में पंचतंत्र की कथाओं का अनुवाद देखा है। ये देश अपने कला और कलाकारों के लिए प्रसिद्ध है। फ्रेंच लोग स्वभाव से आराम तलबी और मौजी होते हैं। उनका ध्येय साल भर की कमाई एक महीने की छुट्टियों के आनंद में उड़ा देना होता है। कभी देश भ्रमण को जाना तो कभी अपने दक्षिण स्थित आवास में जाकर चैन करना। बेहतरीन खाना और मित्र कुटुंब के साथ घूमना, मछली मारना, खेलकूद, राजनीति, ज्ञानार्जन, किताबें पढ़ना, ये सब उनके मनोरंजन के साधन हैं। लेकिन राष्ट्रीय तौर पर फ्रांस अपने बाहर इर्द गिर्द नहीं देखता। फ्रांस का विश्व फ्रांस से शुरू होकर फ्रांस पर ही खत्म हो जाता है। ये स्पेशलिस्ट राष्ट्र है और यहाँ के प्राय उद्योग और व्यवस्था सरकारी हैं। जहाँ गैर सरकारीकरण की बात चले तो हड़ताल उसका अच्छा जवाब देती है। हड़ताल और बंद से फ्रांस का बहुत करीबी नाता है। हर रोज नगर पालिका हड़ताल की एक सूची जारी करती है, जिससे नागरिकों को असुविधाओं से निपटने का साधन खोज निकालने में सुविधा हो और साथ ही उनकी सहनशीलता भी बढ़े। हमने फ्रांस का चप्पा चप्पा छाना, फ्रांस की हर ऋतु में हर कोने के सौंदर्य को नज़दीक से देखा। उनके फूलों से आच्छादित बाग बगीचे, पुराने घर, बारहवीं शताब्दी के चर्च और इमारतें, उस युग के रास्ते, गलियाँ, घर बाज़ार आज भी वैसे ही हैं जैसे तब थे।
अचानक लगा हमें किसी ने भूतकाल में ला छोड़ा हो। इन पुरानी इमारतों, संग्रहालयों की देखभाल सरकार बड़े यत्न से करती है। रास्तों पर कहीं गंदगी या तोड़फोड़ के निशान नज़र नहीं आए। चौराहे पर फूलों के सांप जैसे गुलदस्ते बिछे हुए। हर महत्वपूर्ण जगह पर स्पॉट लाइट्स और फव्वारों की सजावटों का वैभव झरने की तरह बढ़ता नज़र आता है। फ्रेंच समाज अपनी संस्कृति, सभ्यता, इतिहास और परंपरा से इतना जुड़ा हुआ है कि हर नागरिक उसे सजाने में हाथ बटाता है। फ्रेंच लोगों को अपने देश पर, अपनी संस्कृति, अपनी भाषा और अपने उत्थान पर गर्व है। क्यों ना हो भला? उन्होंने अपने पूर्वजों की शान को शान से सजाए सवारे रखते हुए आधुनिकता की दौड़ में शामिल होकर तथा अपनी नींव बनाए रखकर अपना झंडा ऊंचाइयों पर गाड़ा है और हमें भी गर्व का अर्थ समझा दिया है। पाठ सत्रह, उत्तराखंड की त्रासदी, डिजास्टर ऑफ़ उत्तराखंड। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में सन 2013 में उत्तराखंड में हुई त्रासदी का वर्णन किया गया है। त्रासदी के लिए पहाड़ों पर हो रहे निर्माण और विकास कार्यों को जिम्मेदार बताया गया। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव। कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, वाक्य प्रयोग द्वारा लिंग स्पष्ट करना, योजक युक्त वाक्य लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, परियोजना कार्य। शिक्षा, त्रासदी के समय हमें एक दूसरे की हर संभव मदद करनी चाहिए। सन 2013 के जून माह में उत्तराखंड में हुई त्रासदी के बाद एक बार फिर से पहाड़ों पर निर्माण और विकास कार्यों को लेकर बहस तेज हो गई है। पहाड़ों को तोड़ने के लिए किए गए विस्फोटों का हिसाब किताब ढूंढा जाने लगा है। विभिन्न बांधों के साथ साथ होटलों, पर्यटन स्थलों के निर्माण कार्यों की आलोचना की जाने लगी है। उद्योग जगत को विनाश का दोषी ठहराया जाने लगा है। सबसे बड़ा आश्चर्य तो यह है कि कुछ लोगों ने श्रद्धालुओं तथा पर्यटकों की प्रति वर्ष बढ़ती संख्या को विनाश का कारण बताया है। उनका कहना है कि पर्यटक अधिक संख्या में पहाड़ों पर पहुँच रहे हैं, जिससे कूड़ा कचरा और प्रदूषण अधिक फैल रहा है। पिछले कुछ दशकों में प्राकृतिक आपदाओं में काफ़ी वृद्धि हुई है। ये भी सत्य है कि इसका मुख्य कारण पर्यावरण असंतुलन है। लेकिन उत्तराखंड में हुई तबाही का मुख्य कारण मात्र विकास के कार्यों को बताना उचित नहीं है, बल्कि यह कहना ज़्यादा सही होगा कि कम विकास और कम निर्माण कार्यों के कारण ही त्रासदी का रूप विकराल हुआ।
यदि पर्याप्त मात्रा में और सही ढंग से निर्माण कार्य किए गए होते तो शायद त्रासदी का स्वरूप इतना विकराल न होता। उदाहरण के तौर पर यदि आसपास के क्षेत्र में कोई बड़ा अस्पताल होता तो कई घायलों को बचाया जा सकता था। उत्तराखंड के अलग राज्य बनने के बाद भी वहाँ रोजगार के अवसरों, शिक्षा व स्वास्थ्य के क्षेत्र में पर्याप्त सुधार नहीं हुआ है। इस कारण युवा वर्ग यहाँ से पलायन करने को मजबूर है। पर्यटक तथा पर्यटन जनित रोजगार यहाँ के लोगों की रोजी रोटी के प्रमुख साधन हैं। फिर क्या वाहनों या कूड़े कचरे की अधिकता की बात कहकर पर्यटन और उससे जुड़े रोजगार को दबाना सही है? वह भी तब जब दुनिया भर में पर्यटन आय का महत्वपूर्ण स्रोत बन गया है। कितना अच्छा हो कि हम समस्याएं गिनाने की बजाय इस बात पर विचार करें कि कूड़े कचरे का निपटारा कैसे हो। विश्व के अन्य देशों में निर्माण कार्यों के दौरान इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि प्रकृति को कम से कम क्षति पहुंचे। हमारे देश में लोगों के मन में ये बात घर कर चुकी है कि विकास कार्यों और शहरीकरण के कारण पर्यावरण व नदियों का दूषित होना निश्चित है। इसलिए विकास कार्यों और शहरीकरण पर रोक लगा देनी चाहिए। ऐसे लोगों को लंदन का उदाहरण देखना चाहिए, जहां बहने वाली थेम्स नदी दुनिया की सबसे स्वच्छ नदी मानी जाती है, जबकि लंदन एक शहर के रूप में दुनिया में सबसे विकसित शहर है। दुनिया के अन्य देशों जैसे जापान, अमेरिका आदि में भी प्राकृतिक आपदाएं ध्वंस करती रहती हैं, लेकिन वे विकास कार्यों पर रोक नहीं लगाते हैं, बल्कि उन आपदाओं से निपटने और उनके साथ सामंजस्य बिठाते हुए विकास की ओर बढ़ते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि यदि विकास कार्य सही दिशा में किए जाएं तो वह हमारे लिए लाभदायक ही होंगे। उत्तराखंड में बढ़ते पर्यटन को आय के स्रोत में बदलकर तथा निर्माण कार्यों में पारदर्शिता लाकर न केवल ऐसी त्रासदी से बचा जा सकता है, बल्कि संकट के समय त्वरित तथा श्रेष्ठ निवारण भी किया जा सकता है। आपदा के उपरांत आई विभिन्न रिपोर्टों से एक तथ्य उभर कर सामने आया है कि यदि टिहरी बांध न होता तो हरिद्वार व ऋषिकेश को भी डूबने से नहीं बचाया जा सकता था। वहीं त्रासदी के समय कई छोटे छोटे बांध जो अधूरे पड़े थे, यदि उन्हें तय समय पर पूरा कर लिया गया होता तो शायद इतनी बड़ी त्रासदी को कुछ कम किया जा सकता था।
भविष्य में उत्तराखंड जैसी त्रासदी से बचने के लिए हमें विकास तथा प्रकृति की सुरक्षा में सामंजस्य बैठाना होगा। पर्यटन, औद्योगिकीकरण तथा विकास कार्यों को रोकने के स्थान पर सही दिशा में प्रयास करने होंगे। उत्तराखंड जैसे त्रासदी विकास कार्यों की अधिकता की बजाय विकास कार्यों की कमी से अधिक विकराल रूप धारण करती है। पाठ 18 शक्ति और क्षमा स्ट्रेंथ एंड मर्सी पाठ परिचय चैप्टर इंट्रोडक्शन प्रस्तुत पाठ सांस्कृतिक गौरव गरिमा का अनुभव कराते हुए पाठकों को शक्ति और क्षमा की नीतियों के गूढ़तम संदर्भों से परिचित कराता है। पाठ का उद्देश्य चैप्टर ऑब्जेक्टिव कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन। व्याकरणिक श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाना, पर्यायवाची शब्द लिखना, शब्दों से वाक्य बनाना। विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, परियोजना कार्य। शिक्षा, हमें शक्तिशाली मनुष्य बनना चाहिए। क्षमा दया तप त्याग मनोबल, सबका लिया सहारा। पर नर व्याघ्र सुयोधन तुमसे, कहो कहाँ कब हारा। क्षमाशील हो रिपु समक्ष, तुम हो विनत जितना ही। दुष्ट कौरवों ने तुमको कायर समझा उतना ही। क्षमा शोभती उस भुजंग को, जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विष रहित विनीत सरल हो। तीन दिवस तक पंथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, बैठे पढ़ते रहे छंद अनुनय के प्यारे प्यारे। उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से, उठी अधीर धधक पौरुष की आग राम के शर से। सिंधु देह धर त्राही त्राही करता आ गिरा शरण में, चरण पूज दासता ग्रहण की बंधा मूड़ बंधन में। सच पूछो तो शर में ही बसती है दीपती विनय की, संधि वचन संपूज्य उसी का जिसमें शक्ति विजय की। सहनशीलता क्षमा दया को तभी पूजता जग है, बल का दर्प चमकता उसके पीछे जब जगमग है।